क्या Asaduddin Owaisi हिंदुओं के खिलाफ हैं? लोगों ने कहा कि आप भाजपा से मिले हुए हैं।
बाईस सितंबर 1999 को हमको पुलिस ने खूब पीटा था रोड पर, सर फोड़ दिया हमारा और गोली चलाई हम पर।
अखिलेश यादव जी मुख्यमंत्री थे, आपको अनुमति नहीं मिलती थी, क्या था चक्कर?
हमारा प्रोग्राम था बनारस एयरपोर्ट से जौनपुर, जौनपुर से आजमगढ़। सीआईएसएफ का ऑफिसर आके बोल, उनको बोलता है सर आप अभी मत जाइए, ओवैसी साहब की बड़ी भीड़ है।
21 फरवरी 1990 का आपके पिताजी हैदराबाद के सांसद का एक भाषण है। इल्जाम है कि हिंदुओं के आराध्य भगवान राम के बारे में आपत्तिजनक बातें कही गई। आप नरेंद्र मोदी को बादशाह सलामत कहते हैं, कुछ बातचीत होती है? अच्छा ये बताइए, लोकसभा में आमने सामने तो पड़ जाते होंगे नहीं? क्या Asaduddin Owaisi राहुल गांधी की इज्जत करते हैं? क्या आपको लगता है कि सिर्फ Asaduddin Owaisi ही मुसलमानों की राजनीति कर सकते हैं? क्या आप दो बच्चों की पॉलिसी से सहमत हैं? आपके भाई अकबरुद्दीन ओवैसी और उनका वो भाषण, आपकी क्या सलाह थी उनको कि उनको अपनी जबान से तलखी हटानी चाहिए? ये भी कहा जाता है कि ये जो आक्रामकता है Asaduddin Owaisi, आक्रामकता के जरिए उन्होंने हैदराबाद के इलाके में अपना वर्चस्व कायम रखा है। जो उनका राजनीतिक विरोध करता है उसे साम दाम दंड भेद कैसे भी कुचल दिया जाता है।
एक बार आपको हैदराबाद आना पड़ेगा सौरभ साहब।
आपकी पार्टी का कोई यूथ विंग नहीं है,
कि indian politics में कोई बूढ़ा ही नहीं होता,
कोई बूढ़ा नहीं होता। जमघट Lallantop का वो सियासी मंच जहां सत्ता के दावेदारों से सवाल किए जाते हैं। जमघट के आज के अंक के हमारे मेहमान हैं हैदराबाद से सांसद और AIMIM यानी ऑल इंडिया मजलिस इत्तेहादुल मुसलमीन पार्टी के राष्ट्रीय अध्यक्ष Asaduddin Owaisi. समर्थकों की और इश्तिहारों की भाषा में बात करें तो बैरिस्टर Asaduddin Owaisi, बहुत बहुत स्वागत है आपका।
बहुत बहुत शुक्रिया, आप मुझे दावत दी आपके इस मशहूर प्रोग्राम में आने के लिए, बहुत शुक्रिया।
देखिए, दावत तो हम सब नेताओं को देते हैं और सबकी तसल्ली से बात सुनते हैं। कुछ को दावत तक पहुंचने के लिए ट्विटर पे एक उलाहना भी देना पड़ता है कि भाई जल्दी समय दीजिए, बहुत वक्त से बात चल रही है
नहीं नहीं मैंने तो उसी वक्त रिप्लाई भी किया कि बिल्कुल करेंगे प्रोग्राम,
एकदम। और प्रेशर बिल्ड हो गया कि देखो अब तो साहब सदर साहब ने, क्या आपके समर्थक आपको सदर बोलते हैं?
मोहब्बत से बोलते
मोहब्बत से बोलते हैं। शुरू करें फिर बातचीत।
हैं। जी जी बिल्कुल।
आप में और अमित शाह में बहुत मोहब्बत है, ऐसा आपके विपक्षी कहते हैं।
हाँ, वो मोहब्बत हमारे जो विपक्षी कहते हैं उन्हीं के घर में मोहब्बत बढ़ी, वो उन्हीं के पास मीटिंग <laughs> हुई थी हमारी उनकी, ऐसा कुछ नहीं है। वो एक आरएसएस की विचारधारा के कट्टर मानने वाले लोग हैं और हम उसके ऑपोजिट काम करते हैं। तो अब ये हमारे ख़िलाफ़ ये बोला जाता है, इल्ज़ाम लगाया जाता है। तो खैर अब तो इस शुरू शुरू में लोग लगाते थे, तो अब तो खैर अब कोई उसको बिलीव भी नहीं करता, मगर बोलते हमारे जो अपोनेंट्स हैं उनका राइट है बोलने का।
आप आखिरी दफ़ा देश के गृह मंत्री और भाजपा के नेता अमित शाह से कब मिले थे?
मैं आज तक ऑफिशियली अनऑफिशियली कभी भी देश के होम मिनिस्टर से मेरी मुलाकात नहीं हुई,
और फ़ोन पर बात भी नहीं हुई?
बिल्कुल नहीं हुई।
लोग कहते हैं कि Asaduddin Owaisi का एक चेहरा वो है जो टीवी की डिबेट्स में नज़र आता है, एक चेहरा वो है जिसमें उनके तमाम पार्टी के अलग-अलग सांसदों और मंत्रियों से बड़े दोस्ताना ताल्लुकात हैं। सत्य है?
तमाम पार्टियों के सांसदों से भाई अगर आप मिलेंगे और वो बोलेंगे कैसे हैं आप, तो मैं मुंडी पलटा लूँ, मतलब अच्छा हूँ, खैरियत से हैं, ठीक है, बातचीत होती है।
जी। हम्म। हम्म।
तो बातचीत क्यों नहीं होनी चाहिए? बातचीत बराबर होती है पार्लियामेंट में, हर एक से होती है,
भाजपा के सांसदों से भी?
बिल्कुल होती है। पार्लियामेंट में हम टोका टोकी जिसको बोलते हैं वो होती है, हम उनको बोलते हैं, हमको बोलते हैं, हमारी स्पीच पे पूरे खड़े हो जाते हैं, मिलता है छः मिनट का टाइम, फिर बाद में बोलते हैं अरे नहीं भाई अब पार्टी का मामला है।
हम्म।
मैंने नहीं आप पुकारो, अपना इतना पुकारना है, आपका काम आप, आप करिए, हमारा काम हम करते हैं। तो इसमें आ, ऐसा मगर आइडियोलॉजी के ऊपर फ़र्क है और रहेगा हमेशा।
ये सवाल मैं आपसे इसलिए पूछ रहा हूँ क्योंकि जो लोग हैं उन्हें कई दफ़ा ये लगता है कि वो नेताओं के नाम पर आपस में लड़ने लगते हैं, और मैं उनसे ये कहता हूँ कि भाई नेता हैं वो सदन में ज़बान से लड़ रहे हैं, पर सदन के बाहर वो एक दूसरे से बात भी करते हैं, दुआ सलाम भी करते हैं।
नहीं नहीं देखिए, एक, एक ऐसा होता है ना कि आपकी आइडियोलॉजी को आप भूल कर आप एक लगाव में चले जाते हैं, वो नहीं हो सकता। आइडियोलॉजी है मेरी और वो आइडियोलॉजी बीजेपी के ख़िलाफ़ है, मगर अगर कोई बीजेपी का एमपी <clears throat> मुझसे पूछेगा कैसे हैं आप, मैं अच्छा हूँ, बात ना करूँ क्या? मगर हम पार्लियामेंट में खड़े रह के सरकार के ख़िलाफ़ बोलते हैं और बोलना भी चाहिए, ऐसी कोई बुरी बात नहीं है।
तो ये तय है कि AIMIM के सुप्रीमो Asaduddin Owaisi बीजेपी के खिलाफ हैं, बाकी जो अपोजिशन की पॉलिटिकल पार्टीज हैं उनसे उन्हें कोई दुराव नहीं है।
नहीं, बाकी जो अपोजिशन पार्टीज़ के एमपी हैं वो भी हमसे मिलते हैं।
नहीं, मैं पार्टी के लेवल पर और आइडियोलॉजी के लेवल पर बात कर रहा हूँ अब।
नहीं नहीं देखिए, जहाँ तक बीजेपी का सवाल है, उनकी क्लियर कट आइडियोलॉजी हिंदुत्व की, जो हम कभी भी उसकी तायीद कर ही नहीं सकते इंशाअल्लाह।
जी। जी।
अब जो दूसरे अपोजिशन पार्टीज़ हैं, जैसा कि कांग्रेस है और टीएमसी है, आरजेडी है, ये तो हमारी मुखालिफत बीजेपी के बराबर हमसे करते हैं, तो हम भी उनकी मुखालिफत करते हैं, अपोज करते हैं, तो हम बोले ठीक है हम भी आपको अपोज करते हैं। तो अब इसमें मैं नहीं उनको रोक नहीं सकता ना उनको। अब जैसा कि मिसाल के तौर पर पार्लियामेंट में 2019 में अमित शाह ने अनलॉफुल एक्टिविटीज़ प्रिवेंशन एक्ट का एक बिल लेकर आया, अमेंडमेंट लाया, जिसमें ये अमेंडमेंट था कि दिल्ली में एक एनआईए का इंस्पेक्टर बैठकर देश के किसी कोने में किसी को भी टेररिस्ट घोषित कर देगा बगैर कोर्ट के कन्विक्शन के।
यूएपीए।
हमने उसकी मुखालिफत की, डिवीज़न पूछा, डिवीज़न दिए, अमेंडमेंट दिए। कौन तायीद किया उसकी? समाजवादी और कांग्रेस। आज वही कानून के तहत देश के बड़े बड़े स्टेट्स में, चाहे महाराष्ट्र हो, यूपी हो, दिल्ली हो, नौजवान और जो गवर्नमेंट के ख़िलाफ़ हैं वो सब जेल में सड़ रहे हैं। अच्छा, और एक बात, हम यू यूपीए की तायीद कर रहे थे जब यूपीए में थे, चिदम्बरम यही बिल लाए थे। उस वक्त भी मैं you UAP UPA में रहते हुए उसकी मुखालिफत किया, उस कोर्ट के ख़िलाफ़ बिल दिया। यू यूपीए में था मैं, मगर इस बिल पर हमने अपोज किया। तो अब ये हमको समझ में नहीं आता कि फिर ये आप के ताल्लुक से, हमारे ताल्लुक से जो सवाल उठता है, भाई जहाँ पर मामला आता है बताने का, आप नहीं बता पाते, आप खुद तायीद किए ना।
जी।
अच्छा, कांग्रेस और बीजेपी ने मिलकर एक दिल्ली हाई कोर्ट का जजमेंट आया था फॉरेन फंडिंग पॉलिटिकल पार्टीज़ का, उन्होंने कानून बना दिया, रेट्रोस्पेक्टिव उसको कर दिया, दोनों ने मिलकर तायीद कर दी।
हम्म।
दिल्ली हाई कोर्ट ने कहा था एमएचए को कि इंक्वायरी करिए, आपने कानून बना के रेट्रोस्पेक्टिव कर दिया, कांग्रेस ने तायीद कर दी उसकी। ये हमको समझ में नहीं आता, ये क्या है? तन डोले मेरा मन डोले, उनके साथ चलते रहता है।
पर उनके साथ तो आप भी थे 2004 से,
हाँ, यकीनन थे, 2004 में थे और 2012 में।
तो कांग्रेस और आपके बीच मोहब्बत कहाँ दरक गई?
देखिए, मैं जब एमएलए था,
जी, चार मीनार से थे पहली दफा जी,
चार मीनार से एमएलए था, तो उस वक्त एन टी रामाराव मुख्यमंत्री थे 94 में।
उन्नीस सौ चौरानवे की बात है जी।
फिर उसके बाद उनकी पार्टी में चेंज आया, चंद्रबाबू नायडू बने। 98 में चंद्रबाबू नायडू ने बीजेपी की तायीद की, तो हम उनके ख़िलाफ़ हुए।
जी,
99 में फिर हम दोबारा एमएलए चार मीनार के अवाम ने हमको मुंतखब किया, जिताया। तो उस वक्त राजशेखर रेड्डी लीडर ऑफ अपोजिशन बनकर आए।
कांग्रेस के नेता।
तो हमारे वालिद मरहूम का और पार्टी के ज़िम्मेदारों ने राजशेखर रेड्डी से एक लगाव था, तो हम उनके साथ असेंबली में टीडीपी की मुखालिफत करते थे।
फिर टीडीपी को 2004 में सत्ता ख़त्म हुई। फिर उन्होंने एक प्रो, प्रोग्राम बनाया कि माइनॉरिटीज़ आंध्र उस वक्त उस वक्त के आंध्र प्रदेश में क्या करना चाहिए माइनॉरिटीज़ के लिए। तो हमने कहा कि सर रिजर्वेशन दिया जाए, फाइव परसेंट रिजर्वेशन, और बहुत से स्कीम थे। फिर उसके बाद राजशेखर रेड्डी थे, तो उनसे हमारी एक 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 रिलेशनशिप बोलिए पैदा हो चुकी थी, क्योंकि वो बड़े आ, जो हम बोलते थे पॉजिटिव चीज़ों को एक्सेप्ट करते थे। फिर उनका इंतकाल हो गया एक्सीडेंट में। फिर एक नए मुख्यमंत्री बने रोशिया, फिर उसके बाद किरण कुमार बने, वो तो खैर बहुत ज़्यादा ही लॉ एंड ऑर्डर में फेल हो गए। इस बीच में तेलंगाना का एजिटेशन चला। तेलंगाना के एजिटेशन मजलिस लिख कर दी थी प्रणब मुखर्जी कमेटी को कि हम इसके ख़िलाफ़ हैं तेलंगाना के। खैर अब वो तेलंगाना बन गया। जब तेलंगाना बन गया और 2000
क्यों खिलाफ थे आप तेलंगाना के?
हमारे रीजंस थे, हम लोग तेलंगाना बनने के ख़िलाफ़ इसलिए थे कि हमारा मानना ये था कि छोटे स्टेट्स में बीजेपी को फ़ायदा होता है। और
पर वो स्टेट बनने या ना बनने की इकलौती वजह नहीं हो सकती ना कि आपकी एक राजनीतिक मुखालफत है।
नहीं नहीं अब नहीं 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 कई कई रीजंस थे हमने बनाकर दिए थे।
जी।
और प्रणब मुखर्जी कमेटी को जब मैं लेटर दिया था हमारा, तो मेरे को रात में नौ बजे फ़ोन करके उनके ऑफिस से फ़ोन करके वो मिलना चाह रहे, आ सकते अभी आप?
प्रणब मुखर्जी।
हम्म, मैं मिलने गया, बोले मैं पूरा लेटर पढ़ा हूँ तुम्हारा और वेरी वेल रिटर्न, इसमें अहम पॉइंट्स हैं।
जी।
और उनको कुछ जानना था वो फिर पूछे, बताए करें हम। जब 2014 में टीआरएस को आ, हम तो 2012 में कांग्रेस अलविदा कर दिए थे और अपनी लड़ाई खुद लड़ रहे थे।
जी।
कई मरतबा हमको जेल भी जाना पड़ा कांग्रेस की मेहरबानी से। तो खैर 2014 में टीआरएस की सरकार बनी, चंद्रशेखर राव से हमारी मुलाकात हुई, केसीआर जिनको लोग कहते हैं, बड़ी अच्छी मुलाकात रही और बड़े पॉजिटिव नज़र आए तेलंगाना के डेवलपमेंट एजेंडा के बारे में।
जी।
और हमको जो चीज़ों का खदशा था या प्रीहेंशन था, उन्होंने बोले नहीं नहीं ऐसा नहीं है। तो फिर उनसे एक रिश्ता बना और उन्होंने बहुत से काम करवाए तेलंगाना में, तो अब यहाँ तक आए।
तो अब आपका तेलंगाना से कोई दुराव नहीं है।
नहीं, तेले वो एक हिस्टो, एक हिस्टोरिकल चीज़ है, स्टैंड हमारा तो वो था, इसलिए कह रहा हूँ ऑन रिकॉर्ड मैं कह रहा हूँ कि हम तो उसके ख़िलाफ़ हमने लिख कर दिया था, वो बात सही है, हमने लिख कर दिया था। अब मगर एक बात सही है कि तेलंगाना में कहीं पर भी भारत में किसी भी प्रदेश में जो माइनॉरिटीज़ के अपलिफ्टमेंट की स्कीमें हैं, उसमें एक ख़ास स्कीम है जिसमें हम और मुख्यमंत्री से हमारी बातचीत हुई थी। हमने कहा कि सर आप यहाँ पर माइनॉरिटीज़ के लिए स्कूल खोलिए। खैर बहुत सी मुलाकात हुई, लंबी मुलाकातें हुई, वो अपना तजवीज़, हम अपनी सजेशन। तो बाद में एक रेजिडेंशियल स्कूल का कॉन्सेप्ट बनाया गया जिसमें सिक्स क्लास से ट्वेल्थ क्लास तक मुस्लिम बच्चे और बच्चियाँ हमारे माइनॉरिटीज़ के फ्री में पढ़ती हैं, खाना, उनका रहना। और मुझे अच्छी तरह याद है सौरभ साहब, जब पहली दो साल तो लोगों को हमको बुलाना पड़ता है, भाई एडमिशन लो, फ्री में है। अब आज की तारीख में उसका एंट्रेंस होता है स्कूल में जाने के लिए, एडमिशन के लिए, तो साठ हज़ार मुस्लिम बच्चे और बच्चियाँ उसमें फ्री में पढ़ रहे हैं।
अच्छा,
ये कहीं पर भी किसी भी स्टेट में इस तरह का काम नहीं हुआ, क्योंकि लोग इस बात को समझना ज़रूरी है कि अगर आ, मुस्लिम माइनॉरिटी का पॉलिटिकल एम्पावरमेंट के साथ साथ एजुकेशन एम्पावरमेंट बहुत ज़रूरी है। और मुझे यकीन है कि जो बच्चे पढ़ रहे हैं पिछले छः सात साल से, एक सोशल रेवोल्यूशन आएगा तेलंगाना में, और इतने एम्बिशियस, इतने टैलेंटेड बच्चे उसमें पढ़ रहे हैं, तो ये काम अच्छा काम हुआ और बहुत से दूसरे काम भी हो रहे हैं।
थोड़ा सा विषयांतर करते हैं क्योंकि ये मेरा प्रिय विषय है शिक्षा, और मुझे लगता है कि आदमी या औरत को अच्छे से आप पढ़ा दो, उसके अंदर साइंटिफिक टेम्परामेंट आ जाए तो दुनिया के काफ़ी मसले सुलझ सकते हैं। आपने कहा कि तेलंगाना में ऐसा हुआ, लोग उसकी एक इंटरप्रिटेशन ये कर सकते हैं कि this is how AIMIM is positioning itself, कि आप हमें पावर दो, हम पॉलिटिकल बार्गेन करेंगे और इस तरह की चीज़ें करवा पाएंगे। पर एक सवाल ये पूछा जाता है कि सब कुछ तो सरकार भरोसे नहीं होता है, तो जो मुस्लिम समाज है उसमें शिक्षा को लेके, मॉडर्न एजुकेशन को लेके, लड़कियों की एजुकेशन को लेके उस तरह के बड़े रिफॉर्मिस्ट मूवमेंट क्यों नहीं चल रहे हैं? ऐसा तो नहीं है कि मुस्लिम समाज में बड़े उद्योगपति नहीं हैं, बड़े कारोबारी नहीं हैं।
नहीं, ये आपका सवाल मैं एग्री नहीं करता हूँ।
जी।
2014 अक्टूबर में जब मोदी सरकार आ गई थी तो एक कुंडू कमेटी, प्रोफेसर कुंडू कम साहब ने एक रिपोर्ट पेश की नजमा हेपतुल्ला मैडम को, जब वो माइनॉरिटी मिनिस्टर थी।
जी। जी।
उसमें अगर आप जाकर देखेंगे तो वो बनाई गई थी मुसलमानों के अपलिफ्टमेंट के लिए क्या क्या करना चाहिए और क्या क्या खराबियां हैं, जिसमें उन्होंने रीजंस लिखे मुसलमान बच्चों के तालीम से दूर होने के।
हम्म।
पहला रीज़न प्रोफेसर कुंडू कमेटी में लिखा कि फाइनेंशियल वेयर विथॉल, यानी पैसे नहीं है इनके पास पढ़ाने के लिए।
जी।
उन्होंने लिखा कि बहुत जोश है, जज्बा है पढ़ाने का। हाँ, उसमें यह भी जिक्र था कि कम कई फैक्टर्स थे, छः सात, जिसमें एक फैक्टर था पांचवा छठा कि हाँ थोड़ा पेरेंट्स को भी इंटरेस्ट कम है, मगर मगर सबसे बड़ा रीज़न जो था जो नहीं पढ़ने का, वो था कि इनके पास फाइनेंशियल वेयरविथॉल नहीं है।
कम्युनिटी के लेवल पे अवेयरनेस होनी चाहिए। हम्म।
दूसरी बात, मैं पार्लियामेंट में चौथी मर्तबा जीता हूँ, पार्लियामेंट का रिकॉर्ड उठाकर देख लीजिए आप, मैं कंसिस्टेंटली इस बात का डिमांड कर रहा हूँ कि जो माइनॉरिटी स्कॉलरशिप स्कीम्स हैं, जिसमें pre matric, post matric, merit cum means हैं, ये तीन बड़े हैं।
हम्म।
हम हमेशा ये मुतालबा कर रहे हैं कि डिमांड करें कि इसको आप डिमांड ड्रिवन करिए। इसका मतलब है कि आप क्या कर रहे हैं कि भाई सौ एग्जाम्पल, सौ प्री मैट्रिक, एक डेढ़ सौ पोस्ट मैट्रिक और दो सौ दूसरा स्कॉलरशिप, तीसरी स्कॉलरशिप मेरिट कम मीन्स। हम ये कह रहे हैं कि आप गलत कर रहे हैं। मैं स्टैंडिंग कमेटी का मेंबर था इसलिए कह रहा हूँ आपको।
जी।
मेरे मेरे हमने इसको इनकॉर्पोरेट किया रिपोर्ट में। हमने माइनॉरिटी मिनिस्ट्री से पूछा कि आपके पास आते एप्लीकेशंस कितने हैं।
हम्म।
आपको जानकर हैरत होगी कि एक स्कॉलरशिप के ऊपर मुसलमान बच्चे 19 लोग अप्लाई करते एक स्कॉलरशिप के लिए। ये डिमांड ड्रिवन नहीं होने की वजह से हर साल कम से कम 50 से 55 लाख मुसलमान बच्चे और बच्चियां इन तीनों स्कॉलरशिप से महरूम हो जाते, नहीं मिलती।
हम्म।
अगर डिमांड ड्रिवन करेंगे तो सिर्फ 2000 करोड़ का सरकार पे बोझ है, ये बड़ा कुछ भी नहीं है। उस उस स्टैंडिंग कमेटी की रिपोर्ट में मैंने रिकमेंडेशन ये लिखा है हमने, आप नहीं करना चाहते, आप तो सब बोलते हैं। अच्छा, तीसरी बात, मदरसा मॉडर्नाइजेशन स्कीम है सरकार के पास। अब वो मिनिस्ट्री ऑफ माइनॉरिटी वेलफेयर में आ गया कि हर मदरसे में हिंदी पढ़ाया जाएगा, मैथ साइंस पढ़ाया जाएगा, इस्लामी तालीम से हटकर। आपको जानकर तकलीफ होगी कि पाँच साल से तनख्वाह नहीं दी गई उन लोगों को, उन टीचर्स की जिसको हायर किया गया था मैथ साइंस हिंदी पढ़ाने के लिए। पिछले विंटर सेशन मेरा क्वेश्चन लगा, मुख्तार अब्बास नकवी को हम पूछे भाई क्यों नहीं उन्होंने ऑन रिकॉर्ड एक्सेप्ट किया कि हाँ हमको पचास लाख टीचरों को पाँच हज़ार करोड़ करीब देना है। हैरत की बात यह है कि Uttar Pradesh में उसमें स्टेट का शेयर होता है, चार साल से शेयर नहीं देती योगी सरकार उसमें। और ये बैकअप मैं आपको करूंगा, पार्लियामेंट का रिकॉर्ड है। और एक स्टोरी की गई थी, एक जर्नलिस्ट थी बड़ी बहादुर, इस्मत आरा वायर में किया था, हमने क्वेश्चन डाला और उसके पार्लियामेंट में एश्योरेंस देने के बाद भी आज की तारीख में भी ना स्टेट गवर्नमेंट अपना शेयर देती है, ना सेंट्रल गवर्नमेंट ने अब तक उनको दिया।
जी।
तो ये बात कहना गलत है कि मुसलमान पढ़ना नहीं चाहता, रिफॉर्मर्स ने पढ़ना चाहता है। आप स्कूल खोलिए। इसीलिए जो पहली रिपोर्ट आई थी नेशनल एजुकेशन पॉलिसी की, उसमें उन्होंने लिखा था कि जैसा स्पेशल इकोनॉमिक जोन्स हैं वैसे मुस्लिम बाहुल इलाकों में एजुकेशन जोन्स कायम किए जाए।
जी।
करिए ना आप, कौन रोक रहा आपको?
और करेंगे तो आपका सपोर्ट रहेगा?
अरे बिल्कुल भाई, मेरा क्या कम्युनिटी का सपोर्ट रहेगा, जाके पढ़ेंगे।
हम्म। अच्छा, आपने इस जवाब के जिक्र में मदरसों की बात कही। मदरसों को लेके बहुत सोशल मीडिया पर और उससे इतर भी बात होती है। धार्मिक शिक्षा होनी चाहिए, नहीं होनी चाहिए, मदरसों को लेकर और भी कई बातें कही जाती हैं। मुझे याद आ रहा है, मैं 2018 में कैराना बाई इलेक्शन में गया। मैं एक व्यक्ति से मिला, वो लोहा पीटने का काम करते थे, मुस्लिम व्यक्ति थे। उनसे बात करने लगा, बताया कि इतना पैसा मिल जाता है, पहले जीविका ऐसी थी अब ऐसी है, तीन चार बच्चे हैं, पढ़ने कहाँ जाते हैं? तो उन्होंने जो बात कही वो मुझे देखिए अभी भी याद है, और ये मैं लिख के नहीं लाया हूँ, कि लड़कियों को तो भेजते नहीं हैं और लड़कों को मदरसे में भेजते हैं।
ये इस पर कैसे काम होना चाहिए कि लोग धार्मिक शिक्षा के बजाय जो जो शिक्षा उनको रोजगार दिला पाए उस पर ज्यादा करें। और ये मदरसा मॉडर्नाइजेशन को लेकर जो बड़े कॉन्ट्रेरी व्यू होते हैं उस पर आपका क्या कहना है?
नहीं, मदरसा मॉडर्नाइजेशन की स्कीम तो है, कई सालों से चल रही है, लोग उससे फ़ायदा भी उठा रहे हैं।
हम्म जी।
किसी को उसका डिफर डिफरिंग व्यू हो सकता है, मेरा भी हो सकता है, मगर जब स्कीम है गवर्नमेंट की तो मेरा काम बहैसियत एमपी है कि उस स्कीम का इम्प्लीमेंटेशन हो रहा नहीं हो रहा, वो नहीं हो रहा है।
हम्म और अगर बजट नहीं है तो खत्म कर दें स्कीम।
नहीं, क्यों ख़त्म करेंगे?
मैंने कहा अगर बजट नहीं भाई दे रहे नहीं है।
ना ना नहीं, जब आप पार्लियामेंट में मेरा बजट सैंक्शन हो रहा है तो बजट देना पड़ेगा ना आपको, वरना पार्लियामेंट की सैंक्टिटी, पार्लियामेंट की अहमियत क्या रहेगी।
जी बिल्कुल।
अच्छा, रहा सवाल मदरसे का, सच्चर कमेटी ने ये कहा कि सिर्फ दो परसेंट मुसलमानों के बच्चे मदरसों में पढ़ते हैं। क्यों पढ़ते हैं? क्योंकि उनको कुछ सिखाना है ना। अगर वो मदरसा जाएगा तो कुछ तो लिटरेट तो हो जाएगा।
तो सबसे ज्यादा गरीब तबका है वही जाता है।
हाँ, दो परसेंट है, सिर्फ दो परसेंट। आप मदरसा खोलिए, आप स्कूल खोल दीजिए, स्कूल को भी जाएंगे। मदरसा इसलिए ज़रूरी है कि इस्लाम के कुरान और सुन्नत और उसका जूरिस्प्रूडेंस, फ़िक़्ह जिसको बोलते हैं, उसकी तालीमात तो ज़रूरी है, लोग जाते हैं, रिलीजन के टीचिंग्स हैं, उसको रहना चाहिए, उसमें कोई किसी, किसी पर जोर दें ज़बरदस्ती।
सवाल ये उठेगा कि क्या ये सरकार की जिम्मेदारी है कि वो रिलीजियस एजुकेशन दे?
सुनिए ना, देखिए एक स्कीम तो शुरू हो चुकी है ना, और ये सरकार भी कंटिन्यू कर रही है उसको, ये सरकार भी कंटिन्यू कर रही है।
लड़कियों की शिक्षा को लेके?
नहीं, लड़कियों की शिक्षा के लिए आप स्कूल खोल दीजिए। अच्छा, इसमें आपको और एग्जांपल देता हूँ। हमारी स्टैंडिंग कमेटी की रिपोर्ट में एमएसडीपी प्रोग्राम है।
जी।
एमएसडीपी, अभी प्रधानमंत्री नाम बदल दिया। एमएसडीपी प्रोग्राम में हर स्टेट को आप पैसा देते हैं सेंट्रल गवर्नमेंट से कि यहाँ पर आप स्कूल खोलेंगे, गर्ल्स स्कूल खोलेंगे, गर्ल्स हॉस्टल खोलेंगे। सिक्स सेवेंटी परसेंट के अबाव स्टेट्स ने कहाँ पर माइनॉरिटी के स्कूल खोलते हैं? जहाँ पर आप आइडेंटिफाई किए ये माइनॉरिटी कॉन्सेंट्रेशन डिस्ट्रिक्ट है, ये एमएसडी तालुका है, आप वहाँ नहीं खोलते, दूसरी जगह खोलते, तो कहाँ जाएंगे फिर आप? भाई कौन सी बस सर्विस है, कौन सा ट्रांसपोर्टेशन का प्रॉब्लम है? कई जगह पर मैं खुद फिजिकली जाकर एग्जामिन किया और भाई यहाँ आपने मुझे यहाँ पर दिया, वहाँ नहीं सर जगह वहाँ, अरे भाई जगह यहाँ पर भी तो थी आपकी।
आप कह रहे हैं सेटलमेंट डेमोग्राफी के हिसाब से होना चाहिए।
बिल्कुल ज़रूरी है। नहीं, जहाँ पर आपको माइनॉरिटी कॉन्सेंट्रेशन डिस्ट्रिक्ट आप आइडेंटिफाई कर लिया वहाँ पर दीजिए। अच्छा सौरभ सर, और एक बात देख लीजिए, भारत सरकार, मोदी सरकार ने एस्पिरेशनल डिस्ट्रिक्ट्स बनाए। आपको मालूम नंबर वन बैकवर्ड डिस्ट्रिक्ट कौन सा है? मेवात।
माने कैपिटल से लगा हुआ 40 किलोमीटर पर, भाई किसने रोका उसको डेवलपमेंट नहीं करने के लिए? अच्छा काम करने से कोई रोकता है क्या, बताइए आप? भाई आपने क्यों नहीं खोला वहां पर स्कूल, क्यों नहीं कॉलेज खोला, क्यों नहीं उनको सब चीजें दी? और उन एस्पिरेशनल डिस्ट्रिक्ट्स में आप देखेंगे टॉप टेन में तो छह सात तो मुस्लिम बाहुल डिस्ट्रिक्ट्स हैं पूरे। आप क्यों नहीं करना चाहते? ये यही तो हम बता रहे हैं।
क्या वजह लगती है आपको?
नहीं, डिस्क्रिमिनेशन है साफ साफ,
और इससे पहले की सरकारों में
बिल्कुल था। तो ये ये, ये बीमारी तो शुरू से चल रही है ना,
1947 से
उन्नीस सौ सैंतालीस से नहीं, बल्कि हो सकता है कि थोड़ा टाइम लगा होगा ये आ, कैंसर फैलने के लिए। अब कैंसर तो हर तरफ फैल चुका है, जहर।
क्या है ये कैंसर?
ये कैंसर डिस्क्रिमिनेशन का है। भाई कैसे जो देश के कैपिटल से 40 किलोमीटर पर मेवात है, वो कैसे बैकवर्ड डिस्ट्रिक्ट हो सकता है? मैं समझ नहीं आता आज तक, कैसे बैकवर्ड डिस्ट्रिक्ट हो सकता है?
देखिए, आप थोड़ा हिस्ट्री में चले गए, मेरे सामने एक हिस्ट्री का सवाल है। गाजियाबाद के लोनी में आप पिछले दिनों एक सभा करने गए थे, वर्चुअल वर्चुअल होगा जी।
नहीं, सभा नहीं, सभा का तो पर वर्चुअल किए थे।
आपने कहा गोडसे देश का पहला आतंकवादी था, तो कुछ लोगों ने पूछा कि गोडसे पहला आतंकवादी था या रजाकार कासिम रिजवी पहला आतंकवादी था?
हम्म,
वो शायद आपकी पार्टी की हिस्ट्री पे जा रहे थे, थोड़ा आप इस पे बात करना चाहेंगे?
नहीं, देखिए, जहां तक रजाकार थे
जी।
वो पाकिस्तान चले गए, जो वफादार थे सौरभ गुप्ता के सामने बैठे हैं, रजाकार चले गए, पाकिस्तान चले गए, उससे मेरा क्या लेना देना, मेरा उनसे कोई ताल्लुक ही नहीं है। मैंने ऑन रिकॉर्ड कई मर्तबा कहा।
जी।
और दूसरी बात, गांधी को जिसने मारा उसको टेररिस्ट से कहेंगे ना, उसको तो अब दूसरे लोग हैं।
बिल्कुल। नहीं नहीं, कोई किंतु परंतु नहीं है उसमें।
नहीं नहीं, गोडसे और आपटे और जो भी थे ग्रुप को तो फांसी तो मिल गई, मगर उनकी नाजायज जानशीन औलाद जो आज भी बरकरार है भारत में, आज भी उनको हीरो मानते हैं।
हम्म। आप ये नाजायज शब्द इस्तेमाल कर रहे हैं, लोग कहेंगे Asaduddin Owaisi वैसे तो बड़ा पार्लियामेंट्री लैंग्वेज की बात करते हैं।
ना ना, ये नहीं, नहीं, अनपार्लियामेंट्री क्या है इसमें, जायज़ तो कहना तो गलत हो जाएगा ना।
जी।
इसीलिए तो आप देखते हैं कि जहां कहीं भी हमने तस्वीर देखे कि गांधी की फोटो के साथ कोई बंदूक लगा के बता रहा है, हमने देखा कि गोडसे की कोई फूल माला चढ़ा रहा है, स्टैचू बना दिया उसका। ये है ना, ये बिल्कुल है ये। और ये ये तो और बढ़ गया इसमें। हमको गाली देना तो अब प्रयागराज में हुआ धर्म संसद, आप पूछ लीजिए, हर आदमी खड़े होकर हमको गाली, इसकी गर्दन काट दो, इसको पीट दो। तो हम बोले ठीक है, आप बोलते रहिए, हमको क्या करना है।
क्या वजह है ये इतना ज़्यादा आपको लग रहा है अभी ज़्यादा बोला जाने लगा है या ये हमेशा से था? ये दोनों कौमों के बीच आपको लग रहा है कि भेद बढ़ गया है?
नहीं, अब तो अब तो अब तो बहुत ज़्यादा हो गया ना 2014 से। एक तो इनको इंस्टीट्यूशनल सरकार की तरफ से इनको पूरी मदद दी जाती है। चुनाव हो रहा है, मॉडल कोड ऑफ कंडक्ट है, और ये सब बकवास अनाप शनाप बका जा रहा है, और फिर वो सब के सब कहते हैं कि योगी को वोट दो। कोड ऑफ कंडक्ट लागू ही नहीं होता क्या उनके ऊपर? अगर आप वोट देने की बात करें तो मॉडल कोड ऑफ कंडक्ट गिरना चाहिए उनके ऊपर, उनको अरेस्ट होना चाहिए, उन पर 153 धारा लगनी चाहिए, 295 आईपीसी लगना चाहिए उनके ऊपर। क्यों नहीं लग रहा है?
ये जब भड़काऊ भाषणों का जिक्र होता है तो आपके आलोचक, आपके परिवार के, आपके दादा, आपके पिताजी, आपके भाई, ग्यारह महीने कोई जेल में रहा, किसी पर कहीं मुकदमा हुआ।
ना, 11 महीने जेल में थे क्योंकि हमारे दादा ने भारत के संविधान के तहत इस पार्टी को कायम किया, इस पार्टी का कॉन्स्टिट्यूशन बनाया।
हम्म।
और उस वक्त की जो कांग्रेस सरकार थी उनको ये हरगिज़ पसंद नहीं था कि दोबारा कोई मुस्लिम पार्टी वहाँ पर आए। जो
तो फिर रिलीज क्यों किया था इनको, कासिम रिजवी को जेल से एक दिन के लिए?
नहीं, कासिम रज़वी नहीं नहीं कासिम रज़वी को छः या सात साल वो जेल में थे, उनको गवर्नमेंट ऑफ इंडिया, उस वक्त की गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने एमनेस्टी दिया था और उसके बाद पाकिस्तान चले गए।
एक दिन की मोहलत देके। जी। एक मीटिंग करके हैदराबाद में,
हैदराबाद में सबसे पूछे, कोई तैयार नहीं था उसकी सजा प्रेसिडेंटशिप कबूल करने के लिए, तो उनको टाइम ख़त्म हो रहा था, तो वो हमारे दादा को नॉमिनेट किए। हमारे दादा ने कहा, अब्दुल वाहिद ओवैसी उनका नाम, तो उन्होंने कहा कि मैं इस पार्टी का संविधान भारत के संविधान तहत करूंगा। और रज़वी साहब कुछ नहीं बोले, कासिम रज़वी बोले नहीं, अगर पॉलिटिकल स्ट्रगल होगी तो भारत के संविधान के तहत होगा, क्योंकि वो अपने वक्त के अच्छे लॉयर थे। उन्होंने कॉन्स्टिट्यूशन चेंज किया, पार्टी का नाम चेंज किया। ये लोग जानते ही नहीं इन चीज़ों को।
ऑल इंडिया जोड़ा,
नहीं, पार्टी का नाम भी मजलिस इत्तेहाद मुस्लिमीन नहीं था, दूसरा नाम था, कुछ बहुत से नाम थे, उसको ये किया।
क्या नाम था?
अब ये बताइए इसमें क्या गुनाह है भाई? अगर मैं भारत के संविधान में भरोसा दिला रहा हूँ, जमहूर जमहूरियत को, लोकशाही को मजबूत कर रहा हूँ, आप रज़ाकार की बात, भाई रज़ाकार तो चले गए पाकिस्तान को।
जी। आपको लगता है कि बार-बार ये जो आपकी पार्टी का इतिहास है, उसकी जो प्रस्तावना है कि पहले रजाकार थे, उन्होंने विरोध किया, हिंसा हुई, ऑपरेशन पोलो हुआ, इसको बार-बार इसका जिक्र क्यों किया जाता है?
अगर मैं मैं आपको एक बताता हूँ, आप नेहरू लाइब्रेरी में जाकर या कोई मेंबर है उनसे बोलिए कि पंडित सुंदर लाल कमेटी की रिपोर्ट मुझे चाहिए।
जी।
मैं कभी हमेशा जब कहता हूँ तो ये, ये जो ये बात करते हैं ना, उनकी ज़बानें बंद हो जाती हैं। पंडित सुंदर लाल और काजी अब्दुल गफ्फार कमेटी की रिपोर्ट पढ़ लीजिए, क्या वॉयलेंस हुआ, किस पर हुआ, कैसे हुआ, क्या हुआ। पंडित सुंदर लाल काजी अब्दुल गफ्फार को भारत सरकार ने इनको भिजाया था हैदराबाद, उस वक्त का हैदराबाद जो स्टेट था, औरंगाबाद तक था हैदराबाद से। इधर अब जो मौजूदा कर्नाटका में बिदर, गुलबर्गा, हुमनाबाद, पूरा हैदराबाद स्टेट में आता। पूरी रिपोर्ट पढ़ लीजिए। इंदिरा गांधी जब प्राइम मिनिस्टर थी, एक मोहम्मद यूनुस थे एमपी, लोकसभा में डिमांड किया कि सुंदरलाल कमेटी की रिपोर्ट को पेश किया जाए। मैडम गांधी ने कहा कि नहीं, वो सेंसिटिव है, रिपोर्ट को टेबल नहीं कर सकते। ये कहाँ पर लिखा है? तो मैं कह रहा हूँ, एक किताब है उमर खालिदी मरहूम की, हैदराबाद आफ्टर द फॉल, वो पढ़ लो आप। अगर वो भी नहीं पढ़, पढ़ना चाहते तो एजी नूरानी की द डिस्ट्रक्शन ऑफ हैदराबाद पढ़ लो, उसमें सब रिपोर्ट है। आओ फिर बात करो मुझसे। ये थम्स अप है, इनको व्हाट्सएप यूनिवर्सिटी कोई कह दिया तो ये समझते हैं कि उनकी तरह हमारे कान में फूल हैं। आप आइए, पढ़िए, उसके बाद हमसे पूछिए।
सुंदरलाल कमेटी की रिपोर्ट लीक हुई, आज तक ऑफिशियली रिलीज नहीं की गई, अलग अलग सेक्शन उसके लीक हुए।
हाँ, नहीं नहीं, मैंने आ, मैं नेहरू मेमोरियल का मेंबर हूँ, मैंने रिपोर्ट निकाली, मुझे मिल रही रिपोर्ट, लीक की क्या जरूरत है?
जी,
आप जाइए लीजिए नेहरू में।
भारत सरकार ने ऑफिशियली रिलीज नहीं की आज
नहीं नहीं, नेहरू मेमोरियल जब रिपोर्ट मिल रही है, बस ठीक है, तो अब आपको क्या करना है, लीक की क्या जरूरत उसमें, जब आपको मिल गई है।
जी हमने ली, क्या वजह है सरकार ने इसको कभी भी ऑफिशियली रिलीज?
अभी तो सरकार को बोलना चाहिए।
आप लोगों ने कभी, आपने, आपके वालिद ने, आपके दादा ने सवाल पूछा
अरे हमने हमने हर बार कहा है उसको, जब कभी हम पर बोलते थे हम बोले रिपोर्ट कहाँ है, लाओ रिपोर्ट बताएंगे तुमको, बैठो बात करो, रिपोर्ट के ऊपर बात करिए।
तो उस रिपोर्ट का कौन सा पहलू है जिसको आप हाईलाइट करना चाहते
नहीं, हम हाईलाइट नहीं करना चाह रहे किसी पहलू को, हम ये बोल रहे हैं कि जो आप इल्ज़ाम हम पर लगाते उसमें सच्चाई क्या है देख लो आप।
हैं?
रिपोर्ट लिखने वाला तो कोई Asaduddin Owaisi नहीं था, और हैदराबाद उस वक्त मिलिट्री के कंट्रोल में था, राइट, कोई बाहर का आदमी अंदर जा नहीं सकता था अंदर। इनको जब परमिशन मिला ये लोग गए ना, और ये लोग पुराने कांग्रेसी हैं, काजी अब्दुल गफ्फार, पंडित सुंदरलाल,
सहारनपुर के बड़े नेता, कई बार सांसद रहे।
बड़े, बिल्कुल बिल्कुल,
एक तीसरा नाम भी है रिपोर्ट में जिन्होंने सबमिट की है, मौलाना अब्दुल मिस्री। तीन लोगों की थी कमेटी
मत ऑफिशियल और मशहूर सुंदरलाल की रिपोर्ट से मशहूर, सही है,
जी, सुंदरलाल कमेटी बोलते हैं उसको। तो इसका आपके वालिद की पहली गिरफ्तारी से क्या ताल्लुक है? आ, आपके दादा की।
कोई ताल्लुक कोई ताल्लुक नहीं है। ऑपरेशन पोलो हुआ 1948 में, हमारे दादा को गिरफ्तार किया गया, हमारे अब्दुल वाहिद ओवैसी साहब को 1957 में।
जी जी।
तो अब फोर्टी, फिफ्टी सेवन और 48 और 57 कितना लंबा अरसा हो गया।
पर जो इल्ज़ाम लगा कि भड़काऊ भाषण दे रहे थे।
इल्ज़ाम इल्ज़ाम तो प्रूव नहीं हुआ ना, इल्ज़ाम तो प्रूव नहीं हुआ।
हम्म,
बड़ी मुसीबत और मसाइब हमको उठाना पड़ा उस 11 महीने में। हमारे बैंक अकाउंट सीज हो गए थे।
हम्म,
उस ज़माने में कोई फिफ्टी सेवन में कोई ऐसा पानी की लाइन नहीं थी।
बौली से नागर मारते तो पानी बंद कर दिया गया।
आप कह रहे हैं सब सरकार ने ब्लॉकेड कर दिया।
कांग्रेस ने किया, उस वक्त की कांग्रेस सरकार ने। हमारे ख़ानदान के लोग बताते हैं कि ऐसे बुरे वक्त आ गए थे कि हमारे जो हमारे वालिद की बहनें थी उनके स्कूल कॉलेज की फ़ीस नहीं दे पा रहे थे। हर चीज़ तो मसाइब और एक ग्यारह महीने का एक, एक अजीब वक्त गुजरा हम लोगों पर। हमारे वालिद अलीगढ़ अलीगढ़ में जाकर लॉ का एग्ज़ाम लिखना चाह रहे थे, नहीं लिख पाए वो, तालीम तर्क हो गई उनकी, क्योंकि वालिद को उनके वालिद को गिरफ़्तार कर लिया गया था।
जी।
तो मगर वो लोग बाहौसला थे, हिम्मत वाले थे, उन्होंने हालात से समझौता नहीं किया, मुकाबला किया और एक सियासी सफ़र शुरू हुआ।
और फिर कई लोग कहते हैं कि उस सियासी सफ़र को कांग्रेस का आशीर्वाद मिला। तेलंगाना के इलाके में सीपीआई रजिस्ट कर रही थी, कम्युनिस्ट अलग अलग ग्रुप थे, उन्हें चेक में रखने के लिए आपको पनपने दिया गया, एक सेफ्टी।
ग्यारह महीने जेल में रख के पनप दे दिया गया।
उसके बाद जो रिहाई की चीज़ें तय हुई और आपके लिए एक पॉलिटिकली मुफीद माहौल तैयार हुआ, इसीलिए कांग्रेस ने आपका मुख्यालय भी आपको लौटा दिया।
ना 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 लोग लोग ना, झूठ झूठ। 1958 या 59 से 1971 तक ऑफिस नहीं था हमारे पास। आज जो दारुसलाम है, हमारे अब्दुल वाहिद ओवैसी लॉयर उसका केस लड़े, उस पर कई दावेदार पैदा हो गए थे। 11-12 साल की लीगल लड़ाई के बाद एक स्कीम बनाई गई, कोर्ट के जजमेंट में है वो, और वो हमको मिला। और कैसे मिला कि जितना सालों का गवर्नमेंट का कब्जा था उसका किराया भी कोर्ट ने, कोर्ट का जजमेंट है, इन्होंने क्या दिया?
ये कौन सी कोर्ट का जजमेंट है?
वहाँ की जो आ, सिविल कोर्ट का जजमेंट था।
जी, लोगों ने यही कहा सिविल कोर्ट का जजमेंट आया और सरकार ने ऐसी कुछ पॉलिटिकल बार्गेनिंग हुई कि ऊपर चैलेंज नहीं किया।
भाई अगर 11-12 साल कोई लड़ता है केस जिसमें मुख्तलिफ क्लेमेंट्स पैदा हो गए और उसके बाद हम हासिल किए, किराया सरकार दी, और जो किराया उसके ऊपर हमने वहाँ,
जी। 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 उन दिनों पीवी नरसिम्हा राव हुआ करते थे मुख्यमंत्री,
नहीं नहीं सेवेंटी सेवेंटी वन की बात है, शायद पीवी थे या कोई थे नहीं मालूम।
वही थे।
पीवी से कभी नहीं बनती थी हमारे वालिद की, पर्सनली उनकी कभी नहीं बनती थी। हमारे पड़ोसी थे वो, कभी उनकी नहीं बनती थी।
क्या दिक्कत थी दोनों में?
अरे वो आपको ऑफ the record से बताएंगे अब ये। <laughs>
ऑन द रिकॉर्ड बता दीजिए, ये Lallantop है, वरना फिर कमेंट बॉक्स में सब पूछेंगे कि कैमरा बंद होने के बाद क्या पता है।
खैर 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 इतना हम बता सकते हैं कि पीवी नरसिम्हा राव उस वक्त जब सीएम थे तो बहुत सी बातें वो करते थे कम्युनल बातें, बहुत सी।
उन्हीं नरसिम्हा राव के पीएम रहते हुए कहते हैं, नहीं नहीं मैं उसी को जो, जी जी मैं सीएम से पीएम पे आ रहा हूं कि उन्हीं के पीएम रहते हुए आपके मेडिकल कॉलेज को कुछ दर्जा वगैरह मिला, बड़ा जलसा हुआ था, लोगों ने विरोध भी किया कि बाबरी मस्जिद गिरी और ये जलसा कर रहे हैं।
सीएम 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 रहते, सीएम रह ना ना बिल, बि, बिल्कुल बिल्कुल नहीं, कोर्ट से हासिल किया।
जी
एक देखिए 84 में इसकी हिस्ट्री सुनाता हूँ आपको।
बताइए।
84 में हमारे पांच एमएलए थे, एनटी रामाराव की पार्टी में गड़बड़ हुई, नाडेल्ला भास्कर राव सीएम बने। नाडेल्ला भास्कर राव मेरे फादर से मिलने आए, मेरी उम्र शायद चौदह तेरह चौदह साल की थी। मैं अपने वालिद के साथ, मैं हमारे भाई अकबर थे, हमारे पास लेफ्ट हैंड ड्राइव जीप थी, उसमें गए, मिले, बात करें। तो नाडेल्ला भास्कर राव ने कहा कि मैं आपके पाँच पाँच एमएलए को पैसे देता हूँ, उस ज़माने में पाँच पाँच लाख रुपए।
पांच पांच लाख दे रहे थे कांग्रेस के नेता,
एटी फोर नहीं नहीं नाडेल्ला भास्कर राव नहीं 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 ना, वो पार्टी ब्रेक किए थे ना एनटी रामाराव की
कांग्रेस के ही नेता थे। पार्टी ब्रेक की थी, रामलाल यहाँ से ठाकुर रामलाल गवर्नर बन के गए थे, उन्हीं का सपोर्ट था।
पा, पार्टी पार्टी कांग्रेस नहीं, कांग्रेस सपोर्ट कर रही थी, ये पार्टी कांग्रेस में नहीं गए थे उस वक्त, बाद में गए वो।
जी। जी।
हम हमारे वालिद बोले कि मुझे नहीं चाहिए, मुझे आर्टिकल थर्टी के तहत, भारत के संविधान के तहत मुझे मुस्लिम माइनॉरिटीज़ के लिए एक मेडिकल इंजीनियरिंग कॉलेज खोलने का परमिशन दो। भास्कर राव ताज्जुब के बोले क्या बोल रहे हो? मैं बोला नहीं चाहिए, आप दे दो मेरे को। आर्टिकल थर्टी के तहत एक गवर्नमेंट ऑर्डर बोलते, जियो इशू हुआ, हमको मिला, मेडिकल कॉलेज शुरू हुआ,
बदले में उन्हें पांच विधायकों का सपोर्ट मिला।
बिल्कुल मिला, बिल्कुल हम सपोर्ट किए, क्योंकि मेडिकल इंजीनियरिंग कॉलेज खोला 84 में।
हम्म।
अब जब उनकी सरकार चली गई, वो तो चंद दिन तो चले, एनटी रामाराव है वो जियो कैंसिल कर दिए।
कुछ ही दिनों में।
फिर हम हाई कोर्ट गए, हाई कोर्ट गए, स्टे मिला। 89 में कांग्रेस की सरकार आई, फिर जियो कैंसिल, फिर कोर्ट। कितनी लड़ाई लड़ी कोर्ट से इस इस मेडिकल कॉलेज के लिए। हमारे वालिद और उनके जो साथी थे, उनके इंतकाल से, हमारे वालिद के इंतकाल से चंद साल पहले हमारे को बोले कि इन तालीमी इदारों ने मेरी आधी जान ले ली। हर सरकार आती उसको कैंसिल करती, कोई ना कोई नुक्ता निकालती कि नहीं ये ऐसा उसमें नहीं है, इसमें ऐसा नहीं है, इसमें वो नहीं है। बड़ी मुश्किलात का सफ़र तय करना पड़ा, वो इदारे कायम हुए। तो नहीं नहीं इसमें इसमें पीवी नरसिम्हा राव कोई रोल नहीं है।
आपने अभी भी बताया नहीं। जी
पीवी नरसिम्हा राव मेरा हमारी पार्टी का ऑफिशियल स्टैंड ये है कि पीवी नरसिम्हा राव की रजामंदी से ही 6 दिसंबर के दिन वो हरकत हुई बा, बाबरी मस्जिद।
अच्छा, ऐसा क्यों लगता है आपको?
यस, बिल्कुल। आप कई स्टेटमेंट उठाकर पढ़ लीजिए कांग्रेस के नेताओं के, उनको मालूम था ये हो रहा है
और कांग्रेस के जिन नेताओं ने ये स्टेटमेंट दिए वो घोषित और अघोषित रूप से एंटी नरसिम्हा राव खेमे में थे।
ना। आप एक कित, आ, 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 आप एक किताब पढ़िए जो उनके पीएमओ में प्रसाद साहब कुछ थे, बाद में हैदराबाद को भी आए, उनकी किताब में था लिखा उन्होंने कि डेमोलिशन से पहले ही वो मंदिर बनाना चाहते थे वहां पर।
उनके पीएमओ में बड़े बड़े ऑफिसर थे, वो लिखते हैं कि नरसिम्हा राव के बोलने पर वो बड़े बड़े धर्मगुरुओं के पास गए थे और उनके सामने ये तजवीज़ पेश की है कि ऐसा करना चाह रहे वहाँ। वो किताब में लिखे हैं।
किताब में तो ये भी लिखा है कि वो मुस्लिम धर्मगुरुओं से भी मिल रहे थे और एक पीसफुल सेटलमेंट चाह रहे थे।
नहीं, वो क्या चाह रहे थे मालूम आपको? कि आप छोड़ दीजिए उस जगह को, आप छोड़ दिए कि छोड़ कैसे छोड़ेंगे?
बताइए।
अच्छा, जीबी पंत से लेकर ताले खोले गए, पंत साहब थे, नेहरू ने खत लिखा कि गलत हुआ है ये, कि कैसे रात के अंदर में कोई कूद कर कब्जा कर लेता है।
नेहरू देश के प्रधानमंत्री थे, सिर्फ एक खत लिख के क्यों रह गए, क्या लगता है आपको?
खत लिखे, खत लिखे। यही तो हमारा, यही तो हम आपके सामने बयान कर रहे हैं। राजीव गांधी के ज़माने में ताले खोले गए। आपको मालूम सो जो ऑर्डर कोर्ट का आया, मैं उसमें, माने मैं पार्टी हूँ, मुझे नोटिस नहीं मिलती है। और उस ज़माने में कंप्यूटर नहीं था, कंप्यूटर नहीं था। कोर्ट की पेशी में पंद्रह दस मिनट के ऑर्डर में जज साहब ने माशाल्लाह से पच्चीस पेज का ऑर्डर दे दिया। टाइपराइटर था ना, कंप्यूटर तो नहीं था। और वही जज साहब ने किताब में लिखा है अपनी किताब में कि मुझे डिवाइन इंटरवेंशन हुआ। कैसे हुआ आपको डिवाइन इंटरवेंशन? के मेरे कोर्ट की दीवार पर एक आ, क्या बोलते हैं आपके आ, बंदर आकर बैठा तो मुझे यकीन हो गया कि कुछ करना है। आप बताइए, जाके ताले खोले गए, बूटा सिंह साहब शिलान्यास कर दिए और फिर नरसिम्हा राव साहब मुकम्मल कर दिए उसको।
आप जज साहब का जिक्र कर रहे हैं, लोग कहेंगे कि ताले खोलने से पहले उन्हीं राजीव गांधी को एक और डिवाइन या पॉलिटिकल इंटरवेंशन लगा और शाहबानो के मामले में उन्होंने suprime court के फैसले को पलट दिया।
नहीं नहीं उन्हें मैं नहीं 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 शाहबानो का जो कानून बनाया गया उसको suprime court ने अपहेल्ड किया ना, दानियल लतीफ़ी में suprime court ने अपहेल्ड किया उसको। तो बताइए इनको, पूछिए इन लोगों को, suprime court ने अपहेल्ड किया उसको।
बाद में।
अरे अपहेल्ड तो किया ना भाई, आप उसको क्या क्या कहते हैं, आपने तो वो तो अपहेल्ड किया suprime court ने उसको।
जी, फिर तो आपके विपक्षी कहेंगे कि नरेंद्र मोदी सरकार ने जो इंस्टेंट ट्रिपल तलाक पे कानून बनाया उस पर भी अभी कोई खिलाफ तो जजमेंट आया नहीं, तो फिर आपकी मुखालफत क्यों है?
हम्म।
अगर वहीं से सब तय होना है तो वही एकमात्र पैमाना है तो।
इसलिए हमको यकीन है कि इक्वालिटी की बुनियाद पर वो कानून रद्द हो जाएगा।
कोर्ट से।
बिल्कुल। अब आपके व्यूअर्स को समझाने के लिए,
समझाइए।
अगर कोई मुसलमान मर्द अपनी वाइफ को ट्रिपल तलाक देता है, क्रिमिनल केस बुक हो जाता है।
और कोई नॉन मुस्लिम अपनी बीवी को गलत डिवोर्स देता है, उसमें सजा एक साल, इसमें तीन साल, ये कैसा होगा भाई? शादी तो एक ही हो रही है ना, इक्वालिटी कहाँ गई इसमें? दूसरी बात,
तो ये जो गैर मुस्लिम है वो इंस्टेंट तलाक कैसे देते हैं?
तो डिवोर्स होता है, जो, जो भी हुआ उसमें अगर उसमें भी क्रिमिनल केस लगता है, उसमें सजा बढ़ के कैसा होती है?
हाँ। हम्म।
अच्छा, दूसरा, आप ये कह रहे हैं कि अगर वो तलाक देता भी है तो तब भी शादी नहीं टूटती ना, कानून कह रहा है।
जी।
जब शादी नहीं टूटती मुझ पर एफआईआर क्यों हो रहा है भाई? कोई गुनाह होगा तो एफआईआर होगा ना मुझ पे। और फिर ये भी कहता है कि शादी नहीं टूटेगी और अगर उसको सजा हो जाती है तो वो महाशय जेल में रहेंगे और दो साल के बाद जब निकलेंगे तो उनकी वाइफ दो साल तक इंतजार करे, वो बच्ची जिंदगी खराब कर ले अपनी। जिस जालिम ने जिस तरीके से तलाक दिया वो गुनाह है, गलत है, गलत है, बिल्कुल गुनाह है। वो शादी में क्यों रहेगी भाई? और वो दो साल से दो बिल्कुल विरोधी है।
तो आप इंस्टेंट ट्रिपल तलाक के विरोधी हैं? अच्छा।
और जब वो निकलेगी तो क्या बैंड बाजे से बोलेगी बहाओ फूल बरसाओ मेरा महबूब आया है? क्यों रोकेगी शादी में वो दो साल? अच्छा, तीसरी बात, अब कोर्ट में मसला जाएगा, कौन प्रूफ करेगा भाई?
जी।
बर्डन ऑफ प्रूफ किस पर है? बर्डन ऑफ प्रूफ लड़की पर है। आप सीबीआई घोटाले में टू जी के मामले में, टू जी के सीबीआई घोटाले में सीबीआई प्रूफ नहीं कर पाई, ये मामले प्रूफ कर पाएंगे आप?
हम्म।
इसीलिए हम कह रहे थे कि आप इसको कानून बनाइए डिजर्शन के ऊपर। भारत में से कई लोग हैं जो अपने वाइफ्स को छोड़ दे, डिजर्शन बनाइए, आप नहीं किए, तो इसीलिए हमको उम्मीद है जब suprime court में हियर होगा ये मुद्दे रहेंगे।
फिर कहा जाएगा कि उसी suprime court ने राम जन्मभूमि के मुद्दे पर फैसला दिया, तो फिर क्या दिक्कत है?
जस्टिस जे एस वर्मा को जानते हैं सौरभ साहब आप?
बहुत अच्छे से।
बहुत अच्छे जज जज थे।
उनकी वो हिंदुत्व वाली व्याख्या का आज तक इस्तेमाल किया जाता है, हालांकि बाद में उनकी फिर और भी व्याख्याएं आई।
नहीं नहीं, उस जजमेंट पे फिर हम बोलेंगे आपको, मगर छोड़ दिए।
जी।
जस्टिस जे एस वर्मा ने बड़ी तारीखी एक बात कही थी, Supreme Court is supreme but not infallible.
True.
Supreme Court supreme है, हम मानते हैं, और हमारा मानना यह है कि हम आखिरी जजमेंट है मानते हैं, मगर वो जजमेंट में अगर आप देखेंगे फेथ की बुनियाद पर आपने फैसला दिया है। कल हो सकता है कि कल किसी और जगह पर झगड़ा शुरू हो जाए, बोलेंगे मेरा फेथ है,
सिर्फ फेथ की बुनियाद पे दिया है।
बिल्कुल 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 फेथ की बुनियाद पर दिया है ना।
एएसआई की रिपोर्ट्स का जो हवाला दिया जजमेंट में,
अरे ए, नो सर, एएसआई की रिपोर्ट को तो धुतकार दिया उसने, माना ही नहीं उसने suprime court ने।
बाकायदा जिक्र है जजमेंट में, आपने भी पढ़ा होगा, मैंने भी पढ़ा है।
नो नो, मैंने पढ़ा है ना, मैंने पढ़ा, मैं चैलेंज कर रहा हूं आपको।
एएसआई की रिपोर्ट का जिक्र नहीं है जजमेंट, डिटेल्ड जजमेंट में।
एएसआई एएसआई की रिपोर्ट को उन्होंने माना ही नहीं उन्होंने, ना उन्होंने एएसआई की रिपोर्ट को माना, ना ही उन्होंने माना कि वहां पर किसी मंदिर को तोड़कर मस्जिद बनाई गई।
ये दोनों चीजों को माना ही नहीं।
क्या सिर्फ स्कंद पुराण का जिक्र कर दिया?
अब वो अब ट्रैवलर्स लॉग का जिक्र है उसमें, भाई उस उसमें मोटा मोटा ये है कि किसी का फेथ है उसके ऊपर और मुसलमान अपना पोजीशन नहीं दिखा पाए। अरे अवध की सल्तनत थी, अवध की सल्तनत थी, पोजीशन नहीं दिखा पाए। तो
तो उसी पोजीशन के क्रम में उन्होंने इतिहासकारों का, ट्रेवलॉग का, स्कंद पुराण का और फिर उसी कंटिन्यूटी में एएसआई की खुदाई से जो साक्ष्य निकले।
तो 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 कुछ किस ना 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 नहीं नहीं, वो एएसआई की रिपोर्ट को उन्होंने धुतकार दिया, कोर्ट ने एएसआई की रिपोर्ट को नहीं माना। दे दे हैव नॉट. वो जो बड़ा मशहूर हो गया था एक आदमी,
तो आपकी चिंता ये है क्या? हाँ, कौन आदमी? के के मोहम्मद साहब।
जो जो भी था, जो भी वो बेकार है वो रिपोर्ट, वो माना ही नहीं कोर्ट ने, उस रिपोर्ट को माना ही नहीं।
आपकी चिंता ये तो नहीं है कि इसकी बिना पर और दूसरी जगह दावा ना आ जाए?
नहीं, मेरा मेरा मानना यह है कि अगर 6 दिसंबर को डिमोलिशन नहीं होता, suprime court को जाकर इन सब ने वादा किया था, तो कोर्ट का जजमेंट क्या आता?
आप कह रहे हैं तब डिमोलिशन का ऑर्डर नहीं आता।
नहीं, अगर डिमोलिशन नहीं होता तो कोर्ट का जजमेंट क्या आता मुझे बताइए। वो डिमोलिशन हो गया बोल के तो जजमेंट आया ना। अच्छा, हैरत की बात यह है, देखिए डिमोलिशन भी किसी ने नहीं किया, क्रिमिनल ट्रायल में डिमोलिशन भी किसी ने नहीं किया।
Asaduddin Owaisi जब ये सब बोलते हैं तो मुझे ध्यान आता है कि 2004 की यूपीए सरकार, लिब्राहन कमीशन का एक्सटेंशन, तब ये आप तेवर क्यों नहीं दिखा रहे थे?
नहीं, लिबरन कमीशन की रिपोर्ट छोड़िए, ये क्रिमिनल ट्रायल जब चल रहा था, जब तो सीबीआई को करना था ना। अच्छा, इसमें और एक बात देख लीजिए, सपा और बीएसपी ने दो केसेस चल रहे थे डेमोलिशन के, नोटिफिकेशन इशू नहीं कर रहे थे।
जी,
कोर्ट ने कहा कि इसको ज्वाइन करिए,
क्यों नहीं कर रहे थे, क्या वजह है?
पूछिए उनसे, पूछिए उनसे। हम तो दूध के जले हैं, छाछ को फूक फूक कर पीते हैं।
पूछता हूं मैं उनसे। अभी कुछ रोज पहले
कुछ नहीं बोले, कुछ ना बोलेंगे, अभी छोड़ दीजिए, अभी पुरानी बातें मत निकालिए।
मैं आपको बता दे रहा हूं, इसी जमघट के मंच पर मैं समाजवादी पार्टी के राष्ट्रीय अध्यक्ष और
अरे उनको क्या मालूम इतनी बातें हैं, उनको तो ये भी नहीं मालूम बेचारों को कि महात्मा गांधी, पंडित नेहरू, सरदार पटेल, बारेटला कौन से इन से किए थे।
वो लिंकन इन और बाकी इनमें कंफ्यूजन हो गया।
अरे उनको पता ही नहीं है भैया को, भैया को कोई लिख कर दे दिया और भैया चले गए।
आप अखिलेश यादव को भैया बोलते हैं?
नहीं, उनको लोग कहते हैं, बिल्कुल तंज में कह रहा हूं
आप तंज में कह रहे हैं कि तंज इसलिए है कि उन्होंने आपको सीटें नहीं दी गठबंधन में।
ना। अरे भाई बाबा देखिए, वो नहीं, वो उनका इख्तियार है, वो मेरा इख्तियार है।
नहीं, उस इख्तियार पर भी Uttar Pradesh की और देश की जनता जानना चाहती है।
नहीं नहीं, वो उनका इख्तियार है कि वो नहीं करना।
आपके एक पुराने दोस्त मिले राजभर जी।
कौन हमारे? अच्छा <laughs>
राजभर जी ने एक कहानी बताई, अखिलेश
अच्छा ना, अच्छा हुआ आपने जिक्र किया। मैं किसी आ, आ बहुत अच्छा।
सब Lallantop में जमघट में सब जिक्र होंगे।
तो किसी ने मुझसे कहा था कि ये उन्होंने, अच्छा बोलिए बोलिए, क्या कहा था उन्होंने, हम बता।
राजभर जी ने एक जिक्र किया, अखिलेश यादव जी से हमने पूछा, वो तो जिक्र को राजी नहीं, और उन्होंने तो ये कहा कि आप सपा का विरोध करके भाजपा को फायदा पहुंचाने की कोशिश कर रहे हैं।
<laughs> देखिए,
नाम लेकिन उन्होंने नहीं लिया अपने जवाब में। आप आप भैया कहेंगे, महाशय कहेंगे।
नहीं नहीं, मैं भी नाम नहीं लूंगा, नहीं नहीं, मैं महाशय कहूँ। महाशय ने सरासर सफेद झूठ कहा है, झूठ भी नहीं, सरासर झूठ।
जी,
अंग्रेजी में कहते हैं ना परपेचुअल लायर, सरासर झूठ। जब हमारी चंद्रशेखर रावण की शिवपाल यादव ने हम तीनों को बुलाया, शिवपाल जी की बड़ी इज्जत करता हूँ और करता रहूंगा, कहाँ जहाँ जहाँ कहीं रहे हो। मैं और चंद्रशेखर रावण साहब ने कहा कि शिवपाल जी आप तय कर लीजिए अखिलेश से बात करके। उन्होंने कहा कि भाई ये सब ठीक है भाई, आप बात कर लीजिए। आप ये महाशय ने क्या कहा था, अब अब मैं, मैं नाम नहीं ले रहा हूं, मैं अरे वो नहीं, मैं नाम नहीं लूंगा आप तो ठीक है, ठीक है, सु, सुनिए, जो महाशय ने
राजभर जी ने या अखिलेश जी ने? अरे दर, दर, दर्शकों को तो स्पष्ट होना चाहिए ना। आप आप राजभर जी की बात कर रहे हैं, सुभाषपा के अध्यक्ष। और बैरिस्टर ओवैसी कब से नाम लेने से कतराने लगे?
ना ना देखिए मैं ना, देखिए मेरा
लोग कहेंगे आप नरेंद्र मोदी अमित शाह का नाम लेने से तो नहीं हिचकते हैं, तो फिर इनके नाम लेने में क्या समझ?
हाँ वो बिल्कुल लेंगे, वो वो हमारे बराबर के हैं, नहीं नीचे नहीं है, नहीं नहीं पॉलिटिकल राइवलरी उनसे ज्यादा है हमारी, इनसे नहीं है।
अच्छा, ये आपसे नीचे हैं, ऊपर हैं? अच्छा,
तो ये महाशय क्या बोले थे, अब हम जिस दिन किताब लिखेंगे ना हमारी, ना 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 नहीं कि सुन सुनिए सुनिए,
अरे आप बता दीजिए, क्योंकि वो लगातार बोल रहे हैं, आप कह रहे हैं कि हम किताब लिखेंगे। आपने राव और अपने पिताजी का किस्सा भी नहीं बताया राव साहब का।
नहीं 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 तो छोड़ दीजिए, वो आपको बताएंगे ऑफ the record. मजे का है, म, नहीं मजे का, बहुत मजे का है, आपको सुनाएंगे।
ऑफ the record
तो खैर ये बोले, उसके बाद दो दिन के बाद उस मुलाकात के इस महाशय ने हमको फोन किया, बोला कि भाई क्या हो रहा है। बोला क्या हो रहा है, शिवपाल जी से बोले हैं, बोले आप लगाइए फोन, शिवपाल जी को पूछिए। हम बोले ठहरिए, हम शिवपाल जी को फोन लगाए। शिवपाल जी ने कहा कि बताते हैं आपको। बोला ठीक है सर। अच्छा फिर सुनिए,
बताते हैं कहा या ये कहा कि मेरी अखिलेश से खुद बात नहीं हो पा रही है?
ना ना बताते हैं कहा। उसके बाद फिर इनका फोन आया हमको कि बोले हाँ महाशय का फोन आया, बोले कि आप बता दीजिए कितने सीट चाहिए आपको।
om prakash rajbhar का जी महाशय, कितनी चाहिए थी?
सुनिए, तो हमने कहा कि सर हुआ क्या है बताइए। तो बोले आप अपने सीट नंबर लिख के भिजा दिए और वो कौन कौन सी विधानसभा है। तो हमने कहा ठीक है, शौकत साहब का भाई भिजा दीजिए उनको, हमने भिजा दिया, प्रेसिडेंट है, भिजा दिया उनको महाशय को।
शौकत AIMIM के प्रदेश अध्यक्ष हैं यूपी के।
बोले ठीक है, फिर गायब गायब हो गए, उसके बाद बातचीत नहीं हुई। फिर अचानक बोले कि क्या हो रहा है भाई, कुछ हो नहीं रहा है। हम बोले सर अब हम तो बोल चुके हैं, हम तो अपना काम कर रहे हैं, हम तो लगे हुए हमारे काम पे, अब होगा नहीं होगा छोड़िए, हम तो अपना काम करेंगे, लड़ेंगे। बोले ठीक है मगर हम देखते हैं। बोला ठीक है देखिए आप।
इन सब के दौरान शिवपाल जी क्या बोल रहे थे?
नहीं, शिवपाल जी से हम बात कर रहे थे, वो हमसे बड़ी मोहब्बत से इज्जत से पेश आ रहे थे, इतना ही कहेंगे हम। ये अचानक वहां चले गए, ये महाशय अब वहां चले गए, हाँ चले गए समाजवादी पार्टी में।
वहां मतलब भैया के पास।
वहां पर चले गए। फिर आपके टी आपके इस प्रोग्राम पर आकर उन्होंने कुछ कुछ सीटों का जिक्र किया था, शायद आपको याद होगा।
कितनी सीटें दे रहे थे?
नहीं नहीं नहीं, आपको आपको क्या कहा था ये महाशय ने?
हाँ, उन्होंने ये कहा कि आपने एक लंबी सूची फेहरिस्त पकड़ा दी, लंबी चौड़ी, जो कि पॉलिटिकल रियलिटीज पे बेस्ड नहीं थी।
अच्छा अच्छा, हाँ, तो उन्होंने क्या कहा था, कितनी सीट?
28
28 सीट देना चाह रहे थे।
आप मांग रहे थे मिनिमम 28।
हाँ, उसके बाद क्या हुआ?
उसके बाद बातचीत रुक गई, आपने इच्छा नहीं जताई।
देखिए, लिस्ट ये बहुत पहले दी गई थी, ये सबसे लिए थे, सबसे लिए थे। बोले दे दो।
ये मतलब कौन, महाशय की भैया की शिवपाल जी?
नहीं नहीं, महाशय ने उनके साथ बहुत सी पार्टियां थी, बोले मैं सब पार्टियों को बोल रहा हूँ, आप भी दे दो, दे दो, ले लो। अच्छा, ले लिए। उसमें कहीं पर भी उन सीटों में जो 28 नहीं थी, 28 से कम थी, वो छोड़ दीजिए, वो हम सब बहुत कम थी।
कितनी थी?
उसमें कहीं पर भी उस सीट नहीं जिक्र नहीं कि जहां पर समाजवादी का एमएलए था होगा, जहां पर सिटिंग एमएलए है। हम बोले नहीं भाई, गैर अखलाकी बात होगी।
कैसी बात होगी?
गैर अखलाकी माने भाई जब किसी का पार्टी का ऑलरेडी एमएलए है, अगर हम वहां पूछेंगे तो गैर अखलाकी बात है।
अच्छा, हाँ,
उसके बाद ना तो कोई बातचीत हुई, ना कोई नंबर दिया गया, कुछ नहीं। ये आपके प्रोग्राम में आकर उन्होंने कहा कि इतने सीट पूछे, हम कोई सीट नहीं पूछे।
अच्छा, वो जमघट में जो राजभर जी का इंटरव्यू हुआ,
हाँ हाँ, you know जो महाशय ने कहा, बड़े आदमी,
इतनी नाराजगी कि नाम भी नहीं लेंगे महाशय।
नहीं नहीं नहीं, बड़े आदमी है सर, बड़े आदमी का नाम नहीं, बड़े आदमी है वो। अब झूठ पे झूठ बोले जा रहे हैं, झूठ पे झूठ।
शिवपाल जी ने कोई झूठ नहीं बोला आपसे?
नहीं नहीं नहीं, वो वो मैं कह रहा हूं ना कि मैं उनकी इज्जत करता था और करता रहूंगा।
वो भी तो सपा के सिंबल पे लड़ रहे हैं। अच्छा, आप इतनी इज्जत करते हैं शिवपाल जी की, बड़े नेता हैं यूपी के, वो सरकार में थे, अखिलेश यादव जी मुख्यमंत्री थे, आपको अनुमति नहीं मिलती थी, क्या था चक्कर
उसका भी किस्सा सुन लीजिए।
बताइए?
बिल्कुल सही है, आजमगढ़ में हमका आठ मरतबा परमिशन कैंसिल, आजमगढ़ जाना चाह रहे थे हम, आठ मरतबा, आठ मरतबा।
आठ मरतबा 2012 से 17 के बीच।
शौकत है, पूछ लीजिए बुलाकर,
अरे आप ही बता दीजिए।
नहीं आठ मरतबा। अब हुआ क्या, जिस दिन हम और ये महाशय, हमारा प्रोग्राम था बनारस एयरपोर्ट से जौनपुर, जौनपुर से आजमगढ़, उसी फ्लाइट में हम और मोहतरम, जिससे लोग नारे लगाते कि तुझ पे हमारी जवानी कुर्बान,
अच्छा, अखिलेश जी को अब आप मोहतरम कह रहे हैं।
मोहतरम बहुत, हाँ वो आप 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 फिल इन द ब्लैंक कर रहे हैं।
अरे ये कंफ्यूजन मत करिए, अभी आप भैया कह रहे थे। अच्छा ठीक है।
तो मोहतरम भी उसी फ्लाइट से पहुंचे, हम भी पहुंचे, और हम जो है जाकर वो बनारस एयरपोर्ट के भी नहीं नहीं बिल्कुल होती है, वो वो जो वो तो इखलाक के दायरे में रहकर,
हेलो हाय नहीं हुई फ्लाइट में? राजनीतिक शिष्टाचार,
उसमें पॉलिटिकल डिफरेंस रहेगा मगर भाई आप उसमें ऐसा भी क्या है। हम और वो बैठे वीआईपी लॉन्ज में, सीआईएसएफ का ऑफिसर आके बोल उनको बोलता है सर आप अभी मत जाइए, ओवैसी साहब की बड़ी भीड़ है।
ये बनारस की बात है।
अब बनारस एयरपोर्ट की। अच्छा फिर हम निकले महाशय हमारे साथ गाड़ी में बैठे और
अच्छा, मोहतरम भीतर महाशय बाहर।
महाशय गाड़ी में, और महाशय ने जब देखा जमघट्टा के सरों का समंदर है एयरपोर्ट से,
हम्म, मतलब कुछ लोग अपनी जवानी आपके नाम भी कुर्बान करने आए थे।
ना ना हम हम हरगिज नहीं, हम बोले हम कुर्बान करेंगे, तुम जवानी कुर्बान मत करो।
अच्छा,
बोले कि यार क्या भीड़ है वो ऐसी। हम बोले सर आप सामने बैठी शौकत की गाड़ी में, उनको सामने बैठा दिया, हम पीछे बैठे, आप सामने बैठिए।
महाशय।
हम महाशय को, महाशय के अल्फाज कहते कि दीवानगी है यार, दीवानगी है, ये तो दीवानगी है। अभी ये है किस्सा, मैंने करेक्ट कर रहा हूं, फैक्ट्स करेक्ट हो जाए।
अच्छा, तो एक फैक्ट और बता दीजिए लगे हाथों, जब आप उस लाउंज में बैठे थे तो सीधे अखिलेश जी से ही बात कर लेते गठबंधन की।
क्या ये अक्टो ये आपको बात कर रहे हैं सितंबर की, सितंबर 2021 की, सितंबर 2021 ही था उस बात कर रहे थे जब, तो ये बात नहीं हो रही थी।
जी। हम्म,
ये बातचीत जो हुई है, जो आप जिसका जिक्र हमने किया है, तो इनके जाने से एक दिन पहले, जाने से एक दिन पहले ही वहां से फोन किए, बोले क्या होगा यार ऐसा, मतलब सर आप देख लीजिए, हम तो आप तुम्हारे सामने आपके साथ हैं, आप कन्वीनर हैं, बोला आप कन्वीनर हैं, आप देख लीजिए। हम तो उनको ही बोले आप कन्वीनर हैं, आप देख लीजिए। बोले मैं बात कर रहा हूँ। बोला ठीक है सर, आप कन्वीनर हैं, हम अपना पार्टी का काम करें, हम तो चुनाव, हम तो कह दिए उनको, हम तो चुनाव लड़ेंगे सर, आप कन्वीनर हैं, आप बात करिए। अब जब कन्वीनर ही चले गए महाशय तो क्या बोलेंगे, बड़े आदमी है।
गलत लोगों से राजनीतिक दोस्ती कर ली क्या आपने?
नहीं सर, अब ऐसा है ना कि हो गया है, अब गलत किए सही किए वो ठीक है, हमारा हमारा मानना यह है कि अल्लाह जो भी करता अच्छा करता।
ईश्वर की बात छोड़ देते हैं फिलहाल,
हाँ छोड़ दीजिए, चलिए, ना नहीं ठीक है, हमारा ईमान है वो, हम तो
लंबा मसला है। आपका ईमान है। नहीं, वैसे भी ईश्वर बड़ी व्यक्तिगत चीज है, ऐसा मेरा मानना है, जो जैसे जिसको माने।
माने।
अब आपकी पार्टी में और कुछ नई पार्टियां आ गई हैं। मुख्यमंत्री पद का चेहरा आपने घोषित किया है बाबू सिंह कुशवाहा।
बाबू सिंह कुशवाहा साहब तो महाशय के साथ भी थे।
हाँ,
हाँ,
फिर क्या हुआ?
वो वो अब वो ये बात वो बोलेंगे क्या हुआ, जब बाबू सिंह कुशवाहा साहब बैठेंगे आपके साथ तो वो बताएंगे। हमारी बाबू सिंह साहब कुशवाहा साहब से बातचीत चल रही थी, काफ़ी लंबी बातचीत हुई, बहुत लंबे समय तक हुई। फिर हमने बोला कि ठीक है, सीट वीट डिसाइड कर लिए वामन मेश्राम साहब। उसके बाद हमने तय किया कि भागीदार
वामन मेश्राम बामसेफ के मुखिया और बाबू सिंह कुशवाहा जन अधिकार पार्टी के मुखिया।
बहुजन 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 मुक्ति पार्टी के उन्हें, तो उसके बाद ये फैसला हुआ कि इसका नाम ये रखा जाएगा और बाबू सिंह कुशवाहा साहब कन्वीनर हैं, बनेंगे और ढाई साल के लिए अगर Uttar Pradesh की जनता हमको आशीर्वाद अपने दुआ वोट से नवाजती है, तो उसके मुख्यमंत्री ढाई साल के लिए रहेंगे और ढाई साल जो है दलित समाज से वो बामन मिश्रा साहब तय करेंगे और तीन डिप्टी सीएम होंगे जिसमें से दो अति पिछड़ा समाज के होंगे और एक आ, मुस्लिम समाज से होगा।
आपने ऐलान किया, लोगों ने कहा बातें हैं, बातों का क्या, बिहार में भी बातें कर रहे थे, उपेंद्र कुशवाहा को बनाएंगे, वो तो जेडीयू में चले गए, बीजेपी के दोस्त हो गए।
अब उपेंद्र कुशवाहा साहब के बाद उपेंद्र कुशवाहा साहब कर सकते हैं, हम नहीं कर सकते।
पूछते तो होंगे आप, हमारी मोहब्बत में क्या कमी रह गई?
नहीं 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 नहीं
नहीं पूछते?
वो चले गए चले गए।
हम्म।
देखिए, हम किससे हाथ मिलाते ना तो हम अपना हाथ नहीं छोड़ते।
जी। हम्म।
अगर कोई छुड़ा कर चला जाता है तो मैं क्या कर सकता हूँ?
हम्म।
कोई छुड़ा कर चला तो मैं कुछ नहीं कर सकता। हम लड़े, मैं उनको शुक्रगुजार हूँ उपेंद्र कुशवाहा साहब का कि उन्होंने जितना भी समय हम उनके साथ गुजारे, उन्हें बड़ी इज्जत से मोहब्बत से हमसे पेश आए और हमको कामयाबी मिली। पांच सीट पर हम कामयाब भी हुए बिहार में।
एक नैरेटिव चलता है बिहार में, आपकी वजह से नीतीश कुमार के नेतृत्व में भाजपा जेडीयू वाली जो एनडीए है वो सत्ता में आ गई और तेजस्वी यादव मुख्यमंत्री नहीं बन पाए।
हम्म हम्म तो इसका भी खुलासा कर ही देते हैं। आज हमने बिहार के चुनाव से पहले दो राज्यसभा एमपी बिहार के हम खुद जाकर सेंट्रल हॉल में उनसे बात किए, आरजेडी के।
आरजेडी के।
हमने कहा कि देखिए, हमने पाँच साल से वहाँ पर काम कर रहे हैं रेगुलरली, हमारे इंचार्ज माजिद साहब और अख्तर ईमान साहब, आफ्ताब साहब बड़ी मेहनत कर रहे हैं, पूरी टीम के साथ संगठन को खड़ा किए हैं। 2019 के हमने लोकसभा चुनाव में तीन लाख वोट किशनगंज से मिले हमको। आप हमको किशनगंज पार्लियामेंट में सीट दे दीजिए बस।
सिर्फ एक लोकसभा में सीट मांग रहे थे?
नहीं, पार्लियामेंट के इलेक्शन में तीन लाख वोट मिले, तीन लाख हमको मिले, तीन लाख बीस हज़ार जेडीयू को मिले और तीन पचास अभी मौजूदा जो सांसद है उनको मिले कांग्रेस के, एक जीती।
अच्छा, आप 2019 में, हाँ, कांग्रेस के, इकलौती सीट जो जीते वो।
तो एक तो बड़े इज्जत से हमसे पेश आए, बोले कि मुस्कुरा दिए, बोले ओवैसी जी आप कॉफ़ी पी लीजिए। ठीक है सर, हम समझ गए। फिर एक और उनके राज्यसभा के एमपी से मिले तो वो हमको मुंह पे बोल दिए, आप लड़ते क्यों, मत लड़िए। हम बोले ठीक है सर, हम तो आपका नहीं आए थे बोलने के लिए, हम तो लड़ रहे हैं, हम तो आपको सिंसियरली आपसे रिक्वेस्ट कर रहे हैं, आप सोच लीजिए। बोले नहीं नहीं आप मत लड़िए, नुकसान हो।
आप डायरेक्टली तेजस्वी यादव तक रीच आउट नहीं किया आपने?
नहीं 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 बात। अख्तरुल ईमान साहब बोले कि सर मुझे पटना जाने दीजिए, मैं पटना जाऊंगा, आरजेडी के जितने नेता उनसे बात करूंगा और जो मुस्लिम समाज के बड़े नेता हैं पटना में उन सब से मैं जाकर बात करूंगा।
हम्म।
बोला बिल्कुल जाइए। उन्होंने सबसे जाकर बातचीत की, सबको बोला, हमको कोई पैगाम नहीं मिला।
तो उपेंद्र कुशवाहा साहब की तरफ से हमको ये ये इनविटेशन आया कि आइए बात करते हैं। हम बोले बिल्कुल बात करेंगे। उसमें अच्छा, उसमें ये महाशय भी थे।
अच्छा, वहां भी थे महाशय, पुराना याराना है,
हाँ हाँ हाँ, देखिए महाशय थे उसमें, बोलते नहीं है, बोलते नहीं है, बीएसपी थी उसमें।
आएंगे उस पर भी आएंगे।
तो हम हम हमने पूरे बिहार चुनाव में सौरभ साहब, मेरे ख्याल से मैं 50 या 55 पब्लिक मीटिंग्स किया, जिसमें आधे से ज़्यादा तो खाली हमारे अलाइस के थे। इसमें उपेंद्र कुशवाहा साहब की पार्टी, बीएसपी, दूसरे जो कैंडिडेट्स थे, और 19 सीट हम लड़े। मैं आज भी चैलेंज कर रहा हूँ, जो लोग हम उंगली उठा रहे, अगर वो साबित कर दें कि 19 की लड़ने की वजह से उनको नुकसान हुआ, और अगर साबित नहीं कर पाएंगे तो झूठे हैं, झूठे हैं। मुझे मालूम था ये होगा, जैसा रिजल्ट आया उसके 2 घंटे के अंदर हमारा एक दोस्त है, नील नाम है, बोले बनाओ भैया, डालो 19 का डेटा, कितने एमआईएम ने वोट लिए, 5 का डालो, और जहां हम हारे बनाओ, जहां हम हारे 19 में से 5 तो हम जीते, 9 पर हमारे खिलाफ गठबंधन जीत गया।
डेटा,
अच्छा, जो हम वोट लिए वो इतना नहीं था कि बीजेपी जीत जाती, और
बची पांच,
5 वहां पर एनडीए जीती, वहां पर इतना वोट नहीं था हमारे, इतना वोट हमको नहीं मिला कि गठबंधन जीत जाता। हमने बोला ये क्या है बताइए। अब ये कोई नहीं बोलता कि आपने 60 सीटें क्यों दी कांग्रेस को, ये कोई नहीं बोलता कि पासवान साहब की पार्टी कितने सीट लड़ी और कितना नुकसान हुआ, किसका फायदा हुआ। क्या सिर्फ एमआईएम ही इलेक्शन लड़ती है, चुनाव में कोई नहीं लड़ता है? आखिर ये इतनी नफरत क्यों है? नफरत इसलिए है कि हकीकी मानों में ये मुस्लिम समाज को उनका पॉलिटिकल एम्पावरमेंट, उनकी हिस्सेदारी, उनकी लीडरशिप को देखना नहीं चाहते। ये फैक्ट है।
पर वो तो कहते हैं चाहे आरजेडी हो चाहे सपा हो।
अब्दुल बारी सिद्द, अब्दुल बारी सिद्दीकी क्यों हारे?
जी
कौन हारा? उनके खिलाफ कैंडिडेट कौन था? यादव था। अब्दुल बारी सिद्दीकी साहब हार गए। अच्छा, इसमें हमारे अलायंस में देवेंद्र यादव साहब भी थे।
जी,
भाई बड़ा, अरे सोशलिस्ट लोहियाइट लीडर जो बोल सकते, वो हमारे साथ थे। अब्दुल बारी साहब हार गए, कई लोग हार गए। अब दोष हमको देंगे आप 19 सीट का?
नतीजों के बाद तेजस्वी यादव ने आपको फोन किया या आपने उनको?
नहीं नहीं नहीं, उनसे आज तक हमारी बात
बात होती है आप लोगों की आपस में? आपकी लालू प्रसाद यादव के परिवार में किसी से संपर्क कोई?
नहीं। उनकी जो बेटी राज्यसभा की मेंबर है, हमारी उनसे कभी कभी पार्लियामेंट मिलती हैं तो हम सलाम करते हैं, वो नमस्ते कर देती हैं, बस।
मीसा भारती। भविष्य में किसी गठबंधन की संभावना आपके और आरजेडी के बीच?
भाई मैं देखिए, मैं तो कोई ज्योतिषी नहीं हूँ, ना मुझे नॉलेज, नहीं नहीं नहीं, नहीं कोई खुले बंद नहीं है, मुझे नहीं मालूम।
खुले हैं आप, आपके लिए ऑप्शन खुला है। हम्म,
मुझे नहीं मालूम क्या होगा।
बंगाल में क्या हुआ था?
बंगाल में लड़े छः सीट, पार्टी को खड़ा करने की लड़े, हम जानते थे कि नहीं जीत पाएंगे, मगर पार्टी को खड़ा करना था। चुनाव लड़ेंगे तो लोगों में, संगठन में लोगों को मैसेज जाएगा। छः सीट ही लड़े।
आपके और फुरफुरा शरीफ के जो हैं उनके, हाँ, क्योंकि उन्होंने Lallantop के इंटरव्यू में जिक्र किया था तो मैंने सोचा था जब आपसे मिलूंगा तो पूछूंगा।
हाँ बिल्कुल, हम गए हम गए थे उनसे मिलने।
बताइए क्या बात हुई।
वो हैदराबाद को आए थे, आ, फिर हम फुरफुरा शरीफ गए, बड़ी इज्जत से हम उनसे पेश आए, बातचीत हमारी हुई और वो ये तय कर लिए कि वो कम्युनिस्ट और कांग्रेस के साथ जाएंगे। और हमारा मानना यह था, हम उनके लोगों को बोले कि देखिए ये चुनाव हमको हारने के लिए लड़ना पड़ेगा, हम नहीं जीत पाएंगे, मगर हमको इस्टेब्लिश करना है, हमको आगे का देखना है। पॉलिटिक्स, सियासत में हर चीज़ आपको इंस्टेंट नहीं मिलती। जैसा कांशीराम साहब ने 10 साल मेहनत करने के बाद उनको बीएसपी को वहाँ में, मैंने कहा कितनी मेहनत की उस शख्स ने, उन्होंने ठहर जाइए। तो खैर वो उनका फैसला था अब्बास सिद्दीकी साहब का। फिर उनके भाई भी जीत गए माशाल्लाह, एक सीट पर जीत गए वो, एक जीते, बाकी तो वो रहा बंगाल का अभी तक।
बस वही एक जीते। तो बंगाल में आप आगे और अपना फुटप्रिंट बढ़ाने की,
बिल बिल बिल्कुल जाएंगे, बंगाल जाएंगे।
वहां पर भी फिर आपको टीएमसी वाले कहेंगे वोट कटवा और बीजेपी का एजेंट।
अब हाँ, इस, इसीलिए गोवा में लड़ रहे हैं ना, तो वो लड़ रहे हैं गोवा में, कोई बोलता नहीं है। इसीलिए पूरे कांग्रेस के लीडरों को ले ले रहे हैं, कोई नहीं बोलता उनको, कोई नहीं बोलेगा ना।
ममता बनर्जी से बात होती है आपकी?
नहीं, उनकी एमपीज हैं, पार्लियामेंट में मुलाकात है।
ये विपक्षी नेताओं में किनसे आपकी रेगुलर बात होती है? किसी से होती है कि नहीं होती है?
रेगुलर हमारी क्या मतलब, रेगुलर से क्या मतलब आप?
रेगुलर से मतलब आपके अच्छे राजनीतिक ताल्लुकात हों, आप एक दूसरे से गाइडेंस लेते हों, डिस्कस करते हों,
ना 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 भाई, गाइडेंस उनसे लेंगे।
किसी से जरूरत नहीं है।
अरे गा, नहीं, गाइडेंस जिससे लेना है लेंगे, उनसे क्यों लेंगे गाइडेंस दूसरी पार्टी वालों से?
सीनियर लीडर हैं, आपस में नोट्स तो एक्सचेंज करते ही होंगे।
अरे अरे भाई, हमारी पार्टी में बड़े काबिल लोग हैं, बराबर हम उनसे सीखते हैं।
हम्म,
अगर हमको कोई चीज़ नहीं आती तो हम जाकर पूछ लेते हैं, मगर किसी और पार्टी के लोगों से गाइडेंस क्यों लेंगे?
नहीं, आप काशीराम जी का जिक्र कर रहे थे, Asaduddin Owaisi जी। काशीराम जी ने, मान्यवर ने कई बिरादरियों को साथ में लेके राजनीति की, बहुजन समाज पार्टी।
हम्म
विपक्षी कहते हैं Asaduddin Owaisi मुस्लिम मुस्लिम खतरे में है, मुस्लिम को ये दिक्कत, मुस्लिम में वो दिक्कत, सिर्फ मुस्लिमों की बात करके कहाँ तक जाएंगे? और इसीलिए फिर आपकी जब यूपी की लिस्ट आई और उसमें कुछ हिंदू नाम थे तो उसको भी रेखांकित किया गया।
देखिए
क्या है रणनीति?
देखिए सौरभ साहब, हम 2019 के पार्लियामेंट के चुनाव में महाराष्ट्र में बड़ा साहब के साथ थे, उनको हम इज्जत से बड़ा साहब बोलते, प्रकाश अंबेडकर साहब, उनके साथ हम कैंपेन किए, पूरा जॉइंट कैंपेन किए, बहुत जनसभाएं किए।
जी मैं समझ गया।
फिर उत्तर बिहार में उपेंद्र कुशवाहा साहब पार्टी में साथ थे, यहाँ पर हम भागीदारी परिवर्तन मोर्चा के साथ हैं। जब गुजरात में हम म्यूनसिपल इलेक्शन लड़ रहे थे तो बहुत बड़े आदिवासी लीडर हैं, जीतते हैं वो खुद अपनी ताकत।
छोटू भाई वसावा की बात कर रहे हैं आप?
जी जी जी, हम उनके घर में जाकर रहे एक दिन, बड़ी इज्जत से हमसे रखे उन्होंने।
जी।
तो ये कैसा बोल सकते हैं कोई भी, कैसा बोल सकते हैं? अब हम राजस्थान देखेंगे, आप राजस्थान में एक बहुत बड़ा अनाउंसमेंट होने वाला है, कौन हमारी पार्टी को लीड करेगा, देखिए।
अच्छा, राजस्थान की तैयारी है।
हाँ हाँ होगा, बिल्कुल है।
इतनी तैयारी थी तो 2019 में यूपी क्यों नहीं लड़े?
2019 में हम लोग तीन सीट पर लड़े। हैदराबाद की आवाम का शुक्रगुजार हूँ कि उन्हें हमने बीजेपी को हराया। औरंगाबाद, अच्छा ये सवाल आपकी नज़र से क्यों छुप गया औरंगाबाद का पार्लियामेंट का?
आएंगे, वहां भी आएंगे। दो, एक से दो हो गए ना मेंबर, काफी लंबी है रिसर्च।
अच्छा आएंगे, हाँ तो तो तो, तो औरंगाबाद के 21 साल के शिवसेना के एमपी को हराए और किशनगंज लड़े।
हम्म,
हम बोले नहीं, हम आप ही की बरादरी के थे, जर्नलिस्ट थे, एमएलए बने, फिर वो अब तीन सीट पे हमने फैसला किया भाई तीन सीट लड़ेंगे, मगर Uttar Pradesh का विधानसभा का चुनाव लड़ेंगे।
जलील साहब थे वहां से,
Uttar Pradesh का तो तय था शुरू से कि हम Uttar Pradesh का चुनाव, विधानसभा का चुनाव लड़ेंगे, जिला परिषद चुनाव लड़ेंगे, पार्लियामेंट का अपने नहीं लड़ेंगे। अच्छा, जब नहीं लड़े तो पचहत्तर फीसद आपको वोट मिल गया मुसलमानों का, भाजपा और सपा को, हाँ बसपा को सपा को, सॉरी सॉरी
बसपा और सब। भाजपा को पचहत्तर फीसदी मुसलमान वोट, इतनी क्लिप काट के आपकी वायरल की जाएगी।
ना ना ना, भाजपा को मिला पचहत्तर फीसद हिंदू भाइयों का वोट, ये सी एस डी एस का डेटा है।
जी।
भाई भाई पंद्रह क्यों जीत पाए? पूरे जीत जाते ना आप, हम तो नहीं थे। एक समाजवादी पार्टी का एक लीडर तीन तीन चुनाव हार जाता है, चौदह, सत्रह और उन्नीस, बीजेपी से हार जाता है। क्यों हारे कभी नहीं कहते आपसे, क्यों हारे तुम बताओ, जवाब दो, नहीं बताएंगे। अब हम लड़ रहे हैं तो पेट में दर्द, सब हम परी फायरिंग।
अच्छा, एक चीज बताइए, चुनाव के ऐलान से पहले हम यूपी के दौरे पर थे तो हम कासगंज के इलाके में गए, तो कासगंज में एक बड़ी नायाब इंजीनियरिंग है अंग्रेज़ों के ज़माने की। नीचे काली नदी बहती है, बीच में अंग्रेज़ों के रिहायशी इलाके बने थे, ऊपर से नहर बहती है और उसके बगल से सड़क। तो हमने सुना, हमें बड़ा दिलचस्पी हुई, हम देखने गए।
देखना है हमको जाके ये बात देखेंगे।
जी ज़रूर देखिएगा। तो वहाँ नीचे जो नदी पे पुल बना है, वहाँ पे लोगों ने अपनी भैंसें बांध रखी थी। तो हम उनसे जाके बात करने लगे कि साहब ये तो नदी के पाट पे तबेला बना है। वो लोग मुस्लिम समुदाय के थे, गौ पालन के दूध के व्यवसाय में थे। काफ़ी लंबी बातचीत हुई, ऑन कैमरा है, आपका भी जिक्र आया, क्योंकि सारे राजनीतिक विकल्पों पे सब लोगों से बात करनी चाहिए कि आप किसके बारे में क्या सोचते हैं। उन लोगों ने कहा कि आप भाजपा से मिले हुए हैं, गांव के लोग कभी स्कूल नहीं गए। मैंने पूछा आपको ऐसा क्यों लगता है? उन्होंने कहा Asaduddin Owaisi भाजपा के नेताओं के खिलाफ इतना कुछ बोलते हैं, यूपी में उनके खिलाफ एक मुकदमा नहीं होता। देखिए कांग्रेस के अजय लल्लू विरोध करते हैं, तुरंत जेल डाल दिए जाते हैं, ऐसा वैसा। ओवैसी मिले हुए हैं इसलिए ऐसा है। अब देखिए कोई पॉलिटिकल आदमी बोले तो मैं आपसे जवाब ले लूं। पॉलिटिक्स में परसेप्शन का बड़ा महत्व है। एक वोटर है, गाय पालता है, दूध का काम करता है, अनपढ़ है, उसने खुद कहा, वो आपके बारे में ये परसेप्शन बनाए बैठा है।
तो शायद वो, वो, वो उनसे पूछ लेते अतीक भाई के बारे में, गद्दी बरादरी का था वो, वो जो है गद्दी बरादरी का था। हमारे सिटिंग कॉरपोरेटर का कत्ल हो गया मेरठ में, सिटिंग कॉरपोरेटर का।
कब की बात है ये?
ये आपके अक्टूबर की बात कर रहा हूँ।
जी।
सिटिंग कॉरपोरेटर का सी डबल ए के प्रोटेस्ट में हमारे कई वर्कर्स गिरफ्तार हुए। माओ का हमारा डिस्ट्रिक्ट प्रेसिडेंट 16 महीने जेल में रहकर आया।
कहाँ का?
माओ का, मऊ का, ये गाजिया, मऊ का, हाँ, 16 महीने जेल में रहकर आया।
अच्छा, मऊ। जी जी।
अब हम पर एक्शन नहीं लिया जाए तो हम क्या मंत्री थे क्या पहले कभी कुछ? और कौन सा हम गुनाह किए जो हम पर एक्शन लेना चाहिए?
एक आपका कानपुर का बयान बड़ा वायरल हुआ, क्या कहा था आपने उस रैली में पुलिस को और सब?
देखिए, 44 मिनट की तकरीर थी जिसमें 44 सेकंड का बीजेपी IT cell ने कट एंड पेस्ट जॉब करके डाल दिया कि किसी एक मज़हब के ख़िलाफ़ ओवैसी ने भाषण दिया।
जी, क्या कहा था आपने?
हम देखिए वहाँ पर कानपुर के एक पुलिस स्टेशन में एक 80 साल के मुसलमान को उसकी दाढ़ी लोची गई।
पुलिस स्टेशन के अंदर?
हाँ, उसके ऊपर पेशाब किया गया और हमने कहा कि भाई एक्शन क्यों नहीं लिया आपने? उसने कंप्लेन की। हमने कहा कि फिर सरकार बचा रही है आपको। अच्छा, इसमें ये बात बताइए, अगर मैं कहता हूँ कि ओवैसी नहीं रहेगा, ना मोदी रहेगा, ना योगी, भाई सच्चाई है ना जिंदगी में हर एक को तो इख्तदार कोई eternal, power is not eternal ना। दिल्ली के जो वीरान खंडेर हैं वो इस बात की गवाही देते हैं जो इस दुनिया में जाएगा। सरकार का काम यह था कि उस पर एक्शन लेते, आपने नहीं लिया। अब उसको उन्होंने ट्विस्ट कर दिया। हम पूरी 2 मिनट का क्लिप डाल दिए तो किस्सा ही ख़त्म हो गया। शाम में अक्सर जो होता है ना, बीजेपी का IT cell जब कोई चीज़ करता है तो बहुत से मीडिया चैनल 6 बजे 9 बजे उसको उठा लेते हैं।
अच्छा।
हाँ, उठा लेते हैं। उनको फरमान आ गया बादशाह सलामत से, तो वही करते।
आप नरेंद्र मोदी को बादशाह सलामत कहते हैं?
बादशाह सलामत।
कभी अच्छा ये बताइए, लोकसभा में आमने सामने तो पड़ जाते होंगे नहीं?
नहीं नहीं, प्रधानमंत्री हैं, हम तो सामने ही बैठते हैं ना लोकसभा में।
अच्छा, कुछ बातचीत होती है?
नहीं नहीं, कोई बातचीत नहीं, हम जाकर आज तक नहीं मिले अभी।
कभी नहीं हुई? मंत्रियों से तो हो जाती होगी, कमेटीज में है अलग अलग।
मंत्रियों ने कमेंट बिल्कुल मंत्रियों से होती है, बातचीत होती है मंत्रियों।
एक आपका वो वीडियो भी बड़ा वायरल हुआ 2019 में, जब आप शपथ लेने जा रहे थे तो सत्ता पक्ष की बेंच से नारे लगे, फिर आपने भी ऐसे ऐसे करके, ये क्या?
<laughs> वो अब वो क्या बोलेगा, हमको हमको देखते ही उन लोगों को तकलीफ शुरू हो जाती है, तो हमको देखते ही नारे मारना शुरू कर दिए।
हम्म,
हम बोले लगाइए, हमको क्या करना है, तो वो हुआ। वो
अच्छा, परसेप्शन का सवाल, जो कासगंज की घटना है,
आप उनसे पूछते कि क्या 2019 में ओवैसी लड़ा, क्या जवाब देते? क्या 2014 में ओवैसी लड़ा तो क्या जवाब देते? 2017 में हम जितने सीट लड़े उससे हटकर, है ना, बिल्कुल सही है, उससे हटकर क्यों हार गए अखिलेश, कांग्रेस से अलायंस किए?
तीन लाख के लगभग वोट पाया,
यूएपीए का कानून में अखिलेश ने क्यों सपोर्ट किया पूछते तो क्या जवाब मिलता आपको?
तो ये मैसेज आप क्यों नहीं पहुंचा पा रहे हैं वोटर?
पहुंचा पहुंचा रहे हैं, बोल रहे हैं, बोल रहे हैं, बराबर बोल रहे हैं, लोग समझ भी रहे हैं, लोग समझ रहे हैं, मैसेज जा रहा है।
अच्छा, अभी मैसेज की बात हो रही है, बसपा तक मैसेज नहीं पहुंच पाया क्या आपका?
इसमें आ, हमारे शौकत साहब जो पार्टी के अध्यक्ष हैं Uttar Pradesh के, उनकी बसपा के राज्यसभा के एक एमपी हैं, नहीं नहीं दूसरे हैं,
सतीश चंद्र मिश्र, दूसरे जो, अच्छा नाम नहीं लेंगे आप।
नाम नहीं लें, बड़े मोहतरम हैं वो भी। तो उनसे तीन मरतबा बातचीत हुई। फिर उसके बाद अचानक उनकी पार्टी ने फैसला लिया कि वो जो भी,
आप ये कह रहे हैं कि Asaduddin Owaisi के नेतृत्व वाली AIMIM मायावती के नेतृत्व वाली बसपा के साथ चुनावी गठजोड़ करना चाहती थी Uttar Pradesh के चुनाव में,
देखिए करना चाहती थी ऐसा नहीं है, थाली दो हाथ से बजती ना, थाली देखिए अगर
वो भी चाहते थे। नहीं तो इस बार राज्यसभा में किसने किसको कॉफी के लिए पूछा?
सुनिए, अगर Lallantop प्रोग्राम में मैं आना चाह रहा हूँ तो जब तक सौरभ साहब नहीं चाहेंगे तो आकर नहीं बैठ सकता ना जमघट में, जमघट में वो दोनों की रजामंदी से यहाँ बैठे हैं हम, तो वैसा ही मामला था।
जी, और इसका उलट भी है। हम्म, ठीक बात।
तो ठीक है, वो नहीं हुआ तो उनकी पार्टी का फैसला है, मैं रिस्पेक्ट करता हूँ उनकी पार्टी के, वो उनका इख्तियार है।
क्या आपकी राय है मायावती जी और उनकी राजनीति के बारे में?
मेरा मानना यह है कि कांशीराम साहब ने बड़ी मेहनत की और यकीन मानिए मैं आदमी की बहुत इज्जत करता हूँ कि उसने कैसे कितनी मेहनत, मैं किताब पढ़ पढ़ा, कई लोगों ने सुना, यानी अनबिलीवेबल स्ट्रगल उनकी, हमारे वालिद की, बहुत मेहनत की उन्होंने। और मायावती का राइज जो है ना, वो किसी परिवार से नहीं है।
जी।
ये बहुत बड़ी इंडियन Political History में एक बहुत बड़ी बात है ये कि किसी परिवार और कोई दौलतमंद ख़ानदान के बगैर <clears throat> वो इतनी उरूज पर गई हैं, वो बहुत बड़ी बात है।
पर आपके केस में कहा जाता है कि फैमिली ओन्ड कंपनी चल रही है, आपके दादा, आपके पिता, आप और अब आपका बेटा जो शायद किसी आ, छोटा है अभी तो, तो वो एक वीडियो है यूट्यूब पर कि आप और आपके साहबजादे साथ में खड़े हैं, कहीं आप लोगों से मिल रहे हैं, वोट मांग रहे हैं, तो लोगों ने कहा कि ये जो इनका पुत्र है यही अब AIMIM का अगला बड़ा नेता होगा।
मेरी ज़िंदगी का भरोसा नहीं है, ना आपकी ज़िंदगी का भरोसा है।
किसी का नहीं है।
और आज के ज़माने में जो मेहनत करेगा, जो जुस्तजू करेगा, काबिल रहेगा, एंटाइटलमेंट पॉलिटिक्स ख़त्म हो चुकी है भारत में।
कब?
एंटाइटलमेंट की जो पॉलिटिक्स है वो ख़त्म हो चुकी है भारत में।
जी।
अभी एंटाइटलमेंट का ज़माना ख़त्म हो चुका है, बिल्कुल ख़त्म हो चुका है, मेरा मानना ये।
और लोग तो कहते हैं कि Asaduddin Owaisi तो उस एंटाइटलमेंट का सबसे बड़ा उदाहरण है, बैरिस्टरी पढ़ के आए, पिताजी नेता थे तो विधायकी लड़ गए।
सुनिए, आपको ये क्यों नहीं बोलता कोई कि 94 में जब हम चुनाव लड़े, हम सब सीट हार गए, हम सिंगल एमएलए जीते। आपको ये क्यों नहीं बोलता कितने मरतबा जेल जाना पड़ा हमको, चंद्रबाबू नायडू ने हमको कई मरतबा अपना मेहमान बना लिया था। आपको ये भी कोई कोई नहीं बोलता कि बाईस सितंबर 1999 को हमको पुलिस ने खूब पीटा था रोड पर।
क्या था वो मामला? दस बारह टाँके आए थे आपको?
18 टाके लगे थे, हाँ, पूरी पीठ लहू लहान, हमारे उंगलियां टूट गए थे।
अठारह। क्या कर रहे थे आप?
वो एक प्रोसेशन जा रहा था गणेश विसर्जन का, तो बीजेपी और संघ परिवार के लोगों ने पथराव किया, घरों में घुसकर माँ तोड़म फाड़ी की। तो हम वहाँ के एमएलए हैं, हम गए देखने के लिए, और अचानक हैदराबाद में पुलिस उसमें टास्क फोर्स होती है, वो आकर बोले कि आपको अरेस्ट करना है। हम बोले ठीक है, अरेस्ट कर लीजिए। अब जब शहरान होटल का मछली कमान के पास, वहाँ पर हम जैसे आगे बढ़े, मोहब्बत के फूल लाठियों से बरसाना शुरू कर दिए।
जी। पुलिस ने पीटा आपको?
हाँ, खूब पीटा।
पुलिस वालों ने कहा कि आप वहां पर दंगा भड़काने की कोशिश कर रहे थे इसलिए पीट।
ना ना ना, केस तो ख़त्म हो गया ना, वो कोर्ट में तो केस आउट हो गया, रिजेक्ट हो गया, वो तो ठहरा भी नहीं।
हम्म।
18 टाके लगे हमको, खूब मारे पीटे, गोली चलाई हम पर। एक अ, अभी रिटायर हो गए वो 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 मोहतरम,
गोली चलाई?
हाँ, गोली चले अपने ग्लॉक वेपन से उन्होंने।
आप ये कह रहे हैं कि आप विधायक थे, पुलिस ने आपको हिरासत में लेके आपके ऊपर फायरिंग की।
बिल, बिल्कुल ले आ, रोड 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 पर मारा हमको, सर फोड़ दिया हमारा और गोली चलाई हम पर। और और एक एसआई, हिंदू एसआई आकर हमारी जान बचाया।
गोली चलाई आपको लगी या हवा में फायर किया था?
नहीं नहीं मारा वो, आप जाकर देखिए वो उस उस जगह पर आज भी सुराख होगा अगर वो दुकान वो डब्बा बाकी है तो। उसने आकर कहा कि नहीं नहीं, तो उस ज़माने में पुलिस की गाड़ियाँ तो मेटाडोर होती थी, मेटाडोर याद है हमको जब गाड़ी में डाले तो मार रहे थे।
जी।
वो आकर फिर बोला कि अरे क्या कर रहे हो, क्या कर रहे हो। हम उस वक्त हमारे एडिशनल कमिश्नर शायद अरविंद राव साहब थे, हम उनसे पूछे क्या क्यों हुआ ये, तो कुछ नहीं बोले हमको, क्योंकि हम नेक्स्ट फेज़ में कांग्रेस की कैंपेनिंग के लिए जा रहे थे। 99 में पार्लियामेंट के असेंबली चुनाव हो रहे थे।
बिल्कुल।
तो बहरहाल चंद्रबाबू नायडू साहब बड़े मेहरबान थे और उसके बाद उन्होंने आउट ऑफ टर्न आडवाणी साहब के पास बैठकर उन दोनों पुलिस ऑफिसर्स पर आईपीएस कन्फर कराया जो सीनियरिटी में कम थे।
क्योंकि उन्होंने बटों से आपको पीटा।
हाँ, तो इनाम मिलना चाहिए ना भाई, कुछ तो इनाम मिलना चाहिए, बड़ा काम किया उन्होंने। तो ऐसा नहीं है कि हमारा सियासी सफ़र अब तक चमन पे हुआ है।
हम्म।
अल्हम्दुलिल्लाह मेहनत करना पड़ा, स्ट्रगल करना पड़ा, आज भी कर रहे हैं।
लोग ये कह रहे हैं कि ये जो Asaduddin Owaisi की ज़बान पर चाशनी और दलीलों में कॉन्स्टिट्यूशन का जिक्र होता है, ये बड़ा नया अवतार है। बोले आप क्रोनोलॉजी समझिए, जब कई लोगों से बात की, अब ये बड़ा चर्चित शब्द है, लोगों ने हमें बताया तो हमने कहा समझाइए।
अच्छा, तो आप अमित शाह की तरह करें, क्रोनोलॉजी समझिए।
बोले इकलौते सांसद थे, लेकिन आप देखिए 2011-12 से इनके पास माइक पहुंचने लगे, इनकी बातों को तवज्जो मिलने लगी और एक बाकायदा प्रतिपक्ष डेवलप किया जाने लगा। तो जैसे जैसे देश की राजनीति में नरेंद्र मोदी का उभार हुआ, वैसे वैसे Asaduddin Owaisi के उभार की भूमिकाएं रची जाने लगी। दोनों लोग पॉलिटिकली एक दूसरे को सूट करते हैं।
नहीं नहीं, ये बात अगर सच है तो कांग्रेस के जो नौजवान नेता हैं, नौजवान नेता हैं, नहीं हमारी दाढ़ी तो वाइट हो चुकी है, धूप में हो गई हो गई, तो अब उनके पास तो हमारे ज़्यादा सहूलत है, वो क्यों नहीं उभर रहे हैं भाई, वो क्यों नहीं उभर रहे हैं?
राहुल गांधी, आप उनको नौजवान मानते हैं?
ये महाशय हैं जो कोविड के सेकेंड वेव में गायब हो गए।
भैया, एक तो आप इतने रूपकों में बात कर रहे हैं, आप अखिलेश यादव की बात कर रहे हैं।
हाँ, कोविड नहीं नहीं कोविड के सेकेंड, जी जी, अब आप समझ लीजिए, आप अक्लमंद को इशारा काफ़ी है। कोविड के सेकंड में नजर नहीं आए आप। अब आप बताइए कि हम 2004 दो बार के विधायक, फिर चार में हम एमपी बने।
जी।
पार्लियामेंट में हमारा कंट्रीब्यूशन देख लीजिए। हमने आपसे जिक्र किया कि यूए यूपीए की सपोर्ट करने के बावजूद भी हम यूएपीए कानून पर अगेंस्ट में वोट दिए। वही न्यूक्लियर डील का मामला आया, क्या क्या हम पर इल्ज़ाम नहीं लगाए कि अमेरिका से सौदेबाजी कर ली, जब भी इल्ज़ाम लगा हम पर, हम बोले नहीं ये देश के फायदे में है न्यूक्लियर डील, हम सपोर्ट करेंगे।
क्या आपको लगता है नरेंद्र मोदी सरकार का कोई भी फैसला अब तक देश के फायदे में हुआ है? इतने सारे तो किसी पे आपने सपोर्ट किया?
नहीं किया हमने।
क्यों?
पार्लियामेंट का रिकॉर्ड उठाकर देख लीजिए, नहीं किया हमने। हमारी राय है।
बहुत सारे उनके फैसले ऐसे भी तो होंगे जो आपको लग रहा होगा कि देश के पक्ष, पानी को लेकर कोई स्कीम होगी, घर को लेकर कोई स्कीम होगी, क्या समस्या है?
नहीं, हमने हम, हम नहीं हमने नहीं किया। कौन सा कौन कौ, कौन सा है? हमारी सरहदों में चीन घुस के बैठा है, डेपसांग, डेमचौक, हॉट स्प्रिंग में हम नहीं जा सकते और हमारे सियाचिन को खतरा पैदा हो चुका है, हम पेट्रोलिंग नहीं कर सकते, गरीबी मुकद्दर बन गया नौजवानों का, बेरोजगारी। इस पर क्या बोलेंगे, क्या बोलेंगे इस पर? 11 परसेंट फंड स्पेंड होता है सोशल जस्टिस मिनिस्ट्री का और बीजेपी कहती है कि सबसे बड़ा पिछड़ा समाज का नेता मोदी साहब है। आप कानून पे कानून बना रहे हैं, यूएपीए, क्या कानून बनाए आप?
विपक्षी ये भी कहते हैं कि ओवैसी परिवार प्रधानमंत्रियों को परंपरागत रूप से जानबूझकर निशाने पर रखता है अपने राजनीतिक कद को बढ़ाने के लिए। जिक्र करते हैं इंदिरा गांधी आपकी पार्टी के मुख्यालय आई थी
नहीं नहीं, सुनिए। सुनिए, बिल्कुल आई थी, हकीकत है। क्यों?
और उसका आप ऐसे जिक्र करते हैं कि देखिए उनको हमारे दरवाजे पर आना पड़ा।
इंदिरा गांधी जनाब शिवशंकर साहब सिकंदराबाद का बाई इलेक्शन लड़, जो लॉ मिनिस्टर थे उनका बाई इलेक्शन था पार्लियामेंट का, चन्ना रेड्डी सीएम थे, हमने सपोर्ट किया, वो जीते
पी शिवशंकर जी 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 हम्म हम्म।
और हमारे पॉलिटिकल ऑफिस को आई वो, बिल्कुल आई, बिल्कुल आई। और वहां पर आकर उन्होंने अलीगढ़ मुस्लिम यूनिवर्सिटी का माइनॉरिटी स्टेटस का ऐलान भी किया था, आए थे वो। अच्छा, अगर हम हम तो जाकर नो कॉन्फिडेंस मोशन में नरेंद्र मोदी के गले नहीं मिली है ना, हम मिले क्या गले, बताइए आप? नो कॉन्फिडेंस मोशन सौरभ साहब के ऊपर लाया जा रहा है और हम ही जाए गले मिल रहे हैं आपसे, ये क्या है? किसने कहा पार्लियामेंट में खड़े होकर 2019 में आशीर्वाद दे रहे हैं तुमको, तुम दोबारा प्रधानमंत्री बन जाओ?
आप मुलायम सिंह यादव जी के भाषण का जिक्र कर रहे हैं, आपको भी तो आशीर्वाद दिया कि आप भी दोबारा वापस आए।
जी बिल्कुल, अब कह रहा हूं नाम लेकर
उन्होंने कहा कि जितने यहाँ बैठे मैं चाहता हूं सब वापस आए, आप भी बैठे थे।
ना, ना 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 ना, प्रधानमंत्री को कहना क्या मतलब उसका?
जी।
क्या मतलब? अगर हम कहते तो, अगर हम कहते क्या होता था? मोहन भगवत के साथ आप बैठे हैं किसी शादी में, अगर हम फोटो के फ्रेम में आते, ये कांग्रेसियों ने हमारी फोटो मॉर्फ करके डाला,
तो आप किसी शादी में जाएंगे और मोहन भागवत जी भी वहां बैठे होंगे तो आप
ये क्यों जाके मिलेंगे हम?
नहीं, अगर अगल बगल ही बैठ गए तो जी
मैं अगर आ, आप मुझे दावत दिए, मैं आपकी दावत में आऊँ, मैं आपसे मिलके चले जाऊंगा, मैं खत्म हो गया मेरा काम।
हम्म।
और अगर मुझे पहले मालूम हो जाता कि वहां पर आ रहे हैं तो मैं नहीं जाऊंगा।
तो ये तो एक किस्म का राजनीतिक छुआछूत हुआ ना।
ये छुआछूत का नहीं है भाई, ये मेरी मर्जी है, मेरी मर्जी है।
हम्म हम्म।
हम तो यही तो हम कह रहे हैं कि फोटो में आप आएंगे, वेरी गुड।
अच्छा एक बात बताइए, क्या समस्या है कहीं पे आप AIMIM के प्रेसिडेंट और मोहन भागवत आरएसएस के सरसंघ चालक मुखिया, आप लोग मिले, बातचीत करें, नहीं उसमें समस्या क्या है?
हम्म। हम्म। क्यों मिले? नहीं क्यों मिले?
संवाद में क्या दिक्कत है?
नहीं क्यों मिले?
देश के दो नागरिक आपस में बात कर सकते हैं ना, नहीं करेंगे?
नहीं क्यों मिले भाई, क्यों मिले? वो गवर्नमेंट तो नहीं है ना, वो एक, एक कल्चरल ऑर्गेनाइजेशन के नाम पर जो उन्होंने पूरे देश में आ, अपनी आइडियोलॉजी को फैला दिया है, हम जानते हैं ना, थोड़ा बहुत पढ़ लेते हैं कभी कभी, हम जानते हैं।
हाँ। अब जैसे हम जिन पुरखों की बात करते हैं, हमारे आपके साझा पुरखे, संविधान सभा में तो बड़े अलग अलग मतों के लोग थे, आपस में संवाद किया करते थे।
उसमें आरएसएस थी क्या?
हिंदू महासभा थी, मुखर्जी,
कहाँ? वो तो उनको बाद बाद में मिनिस्टर बनाया गया।
श्यामा प्रसाद मुखर्जी जी, तो संवाद तो हुआ ना
हाँ, तो नहीं नहीं तो उ, उस वक्त तो वो और वो और वो तो मुस्लिम लीग का अलायंस भी हुआ था, क्विट इंडिया मूवमेंट में साथ नहीं दिए थे वो लोग।
जी।
वो एक नेशनल यूनिटी गवर्नमेंट बनाई गई थी, उसके बाद क्या हुआ?
तो आप कुछ पक्षों से किसी भी किस्म के संवाद के पक्ष में नहीं है?
नहीं, इस मामले तो नहीं।
ये तो इधर के मामले हो गए। कई लोगों ने कहा सवालों के उसमें भी कि अभी ये सब इतनी मुखालफत कर रहे हैं, मान लीजिए कि इनके कुछ विधायक जीत गए और मुकाबला बराबरी का ठहरा, तब वो वैसी कहाँ जाएंगे?
हम्म। हम्म। दस तारीख के दिन बताएंगे आपको। मैं ये तो Uttar Pradesh जनता तय करेगी ना, किसको सत्ता देंगे नहीं देंगे, मुझे नहीं मालूम।
अभी तय नहीं किया है। हम्म। आपका अपना अनुमान क्या है
क्या अनुमान?
अपनी पार्टी और अपने गठबंधन की परफॉर्मेंस के बारे में?
अच्छा रहेगा, बहुत अच्छा रहेगा। हम देख रहे हैं ख़ास तौर से जो नौजवान पीढ़ी है वो इन बातों से मुतासर नहीं हो रही है जो कहा जा रहा है कि आंख बंद करके वोट दे दो।
जी,
वो बोले नहीं, आंख नहीं बंद करेंगे, आंख खोल के सोच के देंगे वोट।
आंख खोली तो एक टिप्पणी आई कि ये वही बाबू सिंह कुशवाहा हैं जो 2012 में भाजपा के बगलगीर थे,
क्या क्या थे?
भाजपा में शामिल हुए थे।
अच्छा,
तो लोगों ने कहा कि इन्हें किसी चीज से परहेज नहीं, जो इनके साथ खड़ा हो जाए वो दुरुस्त है और इनकी मुखालफत करे तो वो खिलाफ है।
सुनील सिंह का नाम सुने क्या आप?
जी
क्या कहा था उन्होंने? एक मशहूर उनका चलता है, चलता है, सुन लीजिए आप।
हाँ हाँ बताइए बताइए।
दूसरा हसनपुर से इनका कैंडिडेट है, आरएसएस के यूनिफॉर्म में है।
गुर्जर,
हाँ, प्रतापगढ़ में इनका गुलशन है, फूल खिले गुलशन गुलशन, और बर्बाद हुआ डीवाईएसपी। अब ये महाशय खुद एक टीवी चैनल को बोल दिए कि 45% टिकट अखिलेश ने मुसलमानों में काट दिए, क्योंकि मुसलमानों में एक नशा है हराने का, नशा है, और टिकट काट देंगे आप। यही भी तो ऑन रिकॉर्ड कहा।
आप प्रतापगढ़ में जियाउल हक मर्डर केस की बात कर रहे हैं।
बिल्कुल।
पिछले दिनों जमघट में हमने जनसत्ता पार्टी के रघुराज प्रताप सिंह से बात की। उन्होंने विस्तार से बताया कि ना तो मैं ना मेरे सहयोगी वहाँ मौजूद थे, गांवदारी का झगड़ा था, कोर्ट से बरी हो गए।
नहीं, हम, हाँ, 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 हम कोर्ट से बरी हो गए, और उस वक्त क्या आया था मीडिया में? अच्छा, हम चलिए, हम गलत कह रहे हैं। वो डीवाईएसपी की बेवा क्या कह रही है?
परवीन इल्जाम लगा रही हैं।
हाँ, क्या कह रही है अभी? चलिए, हमारी बात नहीं, उनकी बात सामने रख लीजिए आप।
हम्म।
अच्छा, और एक बात सुनिए, ये आ, फूलपुर आजमगढ़ में कॉन्स्टिट्यूंसी, पूरा नाम याद नहीं आ रहा, वहां पर इन्होंने किसको टिकट दिया?
जी,
सपा से। और दूसरी तरफ कौन है मालूम आपको? उनका ही सगा बेटा बीजेपी से। क्या है? और बदायूं के एक्स एमपी इनके भाई
धर्मेंद्र यादव
मोहतरम के भाई, उनकी बहन जिला परिषद चेयरमैन बीजेपी की।
चुनाव लड़ी, जीत नहीं पाई।
अरे भाई, ये तो क्या है फिर?
नहीं, फिर उन्होंने चिट्ठी रिलीज की ना कि हमारा वास्ता नहीं है।
बदायूं की एमपी बीजेपी में, वालिद मोहतरम सपा में।
संघमित्रा मौर्य, अरे तो आप उनकी सांसदी खतरे में डाल रहे हैं।
अरे फैक्ट है ना ये, ये फैक्ट है ना।
क्या Asaduddin Owaisi ऑन रिकॉर्ड ये कह रहे हैं कि अखिलेश यादव भारतीय जनता पार्टी से मिले हुए हैं?
नहीं, मैं ये नहीं कह रहा हूँ, ये तो जनता तय करेगी। मैं ये कह रहा हूँ, मैं मैं नहीं नहीं मैं तो जनता की समझने के लिए Lallantop के आपके शो में कि भाई ये फैक्ट है, आप सोच लीजिए।
नहीं तो फिर आप जो चुन चुन के घटनाएं बता रहे हैं। जी
हम पर इल्जाम जो लगा रहे कोई प्रूफ नहीं कर पा रहे ना, हम तो बता रहे हैं कि देखिए ये लिस्ट है लंबी अखिलेश यादव साहब की, ये लंबी लिस्ट है, आप बताइए, बोल दीजिए।
अच्छा, फिर ये भी कहा जाता है कि ये जो आक्रामकता है Asaduddin Owaisi और उनकी पार्टी की, इसी आक्रामकता के जरिए उन्होंने हैदराबाद के इलाके में अपना वर्चस्व कायम रखा है।
हम्म
जो उनका राजनीतिक विरोध करता है उसे साम दाम दंड भेद कैसे भी कुचल दिया जाता है। एक लंबी फेहरिस्त बनाई जाती है।
इसीलिए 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 हमारे भाई के ऊपर जिस्म पर तीन गोलियां मारी गई और 25 बार चाकू और तलवार से मारा गया।
किसने चलाई थी गोली?
ये वही लोग थे जो हमारी पॉलिटिकली मुखालिफत करते थे। ये सुनिए, कोई बकवास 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 बकवास, झूठ ना, नो, पुलिस के रिकॉर्ड में कुछ नहीं है बात।
पर वहां तो कहा गया कि प्रॉपर्टी का विवाद था, एक मुस्लिम ही था जिसने गोली चलाई थी। बाकायदा ये पुलिस के रिकॉर्ड्स में है।
और उसके बाद क्या हुआ?
जी
कोर्ट से सजा दिलवाई, कोर्ट ने सजा दी उन लोगों को, पूरों को।
जी,
ये बताइए कि हम जो तालीमी इदारे चलाते हैं, medical, engineering college, MBA school, MCA, school of pharmacy, architecture, फिर पिछले 2005 से हम लोग गवर्नमेंट मीडियम, गवर्नमेंट के उर्दू मीडियम स्कूल्स में हमारे एजुकेशन की स्कीम है, हमारा काम है।
जी, hmm, जी, जी, जी,
अच्छा, आरटीआई एप्लीकेशन हमारे अपोनेंट्स डाल कर देखते हैं कि कितना काम कराए, देख लो कितना काम कराए, इससे ज़्यादा काम हम कराते हैं।
हम्म,
तो ये इस तरह की बात करना उन लोगों की तौहीन होगी जो हमारा काम देख रहे हैं। अच्छा, कोविड सेकेंड वेव में भैया कोई नज़र ही नहीं आया, हमारे ही पार्टी के मेंबर फिर रहे थे। कोविड फर्स्ट वेव में कोई नज़र नहीं आया, हमारे पार्टी के लोग आवाम के दरमियान में खिदमत कर रहे थे। काम।
आप ये कह रहे हैं जी,
अच्छा, और एक चीज़, कभी मैं आपको दावत दूंगा, हैदराबाद आइए, हमारा दफ्तर देखिए,
दारुसलाम,
दारुसलाम, हफ्ते में छः दिन सात M L A, M P, चौवालीस कॉरपोरेटर बैठे रहते हैं रोज़। कोई दरवाज़ा नहीं, कोई आता है हमसे मिलता है, हमसे बहस करता है, हमसे लड़ता है, हमारी बात से सहमत नहीं होता, हमारे मुंह पे क्रिटिसाइज़ करता है, फिर काम भी करवाते हैं। और बिला लिहाज मज़हब मिल्लत लोग बैठे रहते हैं उधर वहाँ पर, माने कोई कम किससे तफरका नहीं।
आप
अच्छा अच्छा दूसरे पार्टी का बताइए, फिर ये लोग मिलते ही नहीं है।
जी,
अब दूसरे अगर ट्वीट कर देंगे, फेसबुक लाइव करते हैं, हम तो लाइव बैठते हैं।
अच्छा जी, आप ये कह रहे हैं, पर हमें बताया गया कि जो आपके भाई मजलिसों में जाके कहते हैं कि देखो मैंने कौम के लिए गोली खाई, फर्जी का विक्टिमहुड है। एक प्रॉपर्टी डीलर है मोहम्मद बिन उमर याफारी उर्फ पहलवान, आपके करीबी थे, आपने उनकी प्रॉपर्टी पर कब्जा किया, उसका झगड़ा हुआ, तब गोली चली।
कौन सी कौन सी प्रॉपर्टी? हम तो बता रहे हैं कि बताओ X Y Z A B C D कुछ तो होगा ना।
यही परिवार है जिस पे गोली चलाने का इल्जाम लगा था।
ये जो एंगल लाया गया है ये गलत है।
क्या एंगल था?
ये प्रॉप, ये प्रॉपर्टी क्या है उनका प्रॉपर्टी, इनकी ये इस शख्स की प्रॉपर्टी को बचाने वाले का नाम Asaduddin Owaisi है।
फिर गोली क्यों चलाई उन्होंने?
उनसे पूछिए इतनी इतनी हेट्रेड क्यों पैदा हो गई मंसूबाबंद तरीके से।
हम्म,
फ्लाईओवर बन रहा था एक जगह पर, इनकी प्रॉपर्टी डैमेज हो रही थी, हमारे वालिद से आकर मिले, वो प्रेसिडेंट थे, बोले कि ये करिए, प्लान चेंज करा है हम पूरा फ्लाईओवर का ताकि उनका शादी खाना और प्रॉपर्टी बच जाए। उस वक्त एक मशहूर म्युनिसिपल कमिश्नर थी, मैडम का नाम याद नहीं आ रहा, बड़ी कर्टियस थी, उन्होंने बड़ी मुश्किल से हमसे कहा, बोले कि ओवैसी साहब ये तो पूरा फ्लावर के टाइप में फ्लाईओवर आ रहा है। बोले नहीं मैडम, ये पूरी प्रॉपर्टी जा रही है, दुकानें भी जा रही हैं, इसमें गरीबों का नुकसान होगा, चेंज करिए। कैसी बात करते हैं लोग। अच्छा, अगर उन्होंने ये बात सच तो कोई कंप्लेन किया उन्होंने, कोर्ट कम प्रीफर कंप्लेन कर देते आप।
बकवास।
तो फिर इस झगड़े का पॉलिटिकल एंगल क्या है जो कौम के लिए गोलियां खाई?
ये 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 तेलुगु देशम के लीडर थे,
आपके साथी थे, फिर तेलुगु देशम के लीडर हो गए।
तेलुगु साथ नहीं थे। इन
अभी आपने कहा ना हमने मदद की।
इनकी प्रॉपर्टी जा रही थी तो हमारे पार्टी ऑफिस को आए, पार्टी ऑफिस को हमारा अपोनेंट भी आकर हमसे काम लेता है।
अच्छा। हम्म।
ऐसा नहीं है कि हम बोलते आप मत आइए, काम लिए हमसे, काम हो गया। अगर कोई चीज़ था तो आप कंप्लेन करते, कोर्ट में जाते, बताइए कौन सा उसमें तकलीफ हुई आपको, कौन सा वहां पर हुआ।
एक और जनाब हैं जिनको बिल्कुल शुरुआती दौर में आपसे, आपके वालिद से, आपकी पार्टी से तकलीफ हुई, उनका नाम है अमानुल्लाह।
हम्म
मजलिस बचाओ तहरीक नाम से पार्टी बनाई, जो अभी आप कह रहे थे कि मेरा पॉलिटिकल डेब्यू तो बड़े मुश्किल हालात में हुआ, उन्नीस सौ चौरानवे में सिर्फ एक सीट चार मीनार की जीत पाए विधायकी की, जबकि उसके पहले कई सीटें जीतते थे।
बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल।
क्या मामला था ये? आपके पिताजी से क्यों नाराज हो गए थे?
अब बाबरी हम्म, बाबरी मस्जिद का इल्ज़ाम लगाया तो
इल्जाम लगाया कि आपने कांग्रेस से गठजोड़ कर लिया।
नहीं नहीं तो छोड़ सुनिए, बाबरी मस्जिद की शहादत के बाद एक इल्ज़ाम शुरू हुआ तो हमारे वालिद मरहूम जो है मक्का मस्जिद में कुरान करीम को अपने सर पर उठाकर कसम खाए, और ख़सम के अल्फाज क्या थे?
बताइए।
उन्होंने कहा कि अगर हमने बाबरी मस्जिद का सौदा किया, जो हमारे ये मुखालिफीन इल्ज़ाम लगा रहे हैं, तो अल्लाह सुबहाना व तआला उनका हिसाब कर लें, और हमने किया तो हमारे औल औलाद को अल्लाह बर्बाद कर दे। अब अगर कुरान करीम पर किसी का ईमान होगा तो वो इसकी इम्पोर्टेंस को, अहमियत को समझेगा। और 1999 में अकबर ने उनको इलेक्शन में हराया, 99 में। फिर वो दो हज़ार नाइन्टी सिक्स के पार्लियामेंट इलेक्शन में खड़े हो गए, ये खुद वेंकैया नायडू साहब बीजेपी से आए, कामयाबी नहीं मिली वेंकैया नायडू साहब को।
हम्म हम्म
ये हमारी पार्टी के थे, 1977 में इनको एमएलए हमारी पार्टी से बनाया गया था।
ये भी जिक्र आया है तो आपके पिताजी के एक भाषण का भी बहुत जिक्र करते हैं।
हम्म
जैसे आप कुछ भी सोशल मीडिया पे डालें या हमने कार्ड डाला कि हम AIMIM के मुखिया से बात करने जा रहे हैं, तो तमाम पुरानी चीज़ें निकलती हैं।
हाँ हाँ।
21 फरवरी 1990 का आपके पिताजी हैदराबाद के सांसद का एक भाषण है।
हम्म
इल्ज़ाम है कि हिंदुओं के आराध्य भगवान राम के बारे में आपत्तिजनक बातें कही गई, राम के होने, उनके जन्म को चैलेंज किया गया।
झूठ झूठ। मैं आपको एक फ़ोटो दिखाऊंगा, हैदराबाद आएंगे।
जी।
उर्दू को सेकंड लैंग्वेज का स्टेटस दिलाने के लिए प्रोटेस्ट हुआ था, और वो प्रोटेस्ट चार मीनार के आगे, चार मीनार के दामन में नहीं, चार मीनार के आगे एक मंदिर है, एक फ़ोटो है, वालिद लट लेकर ठहरे हुए हैं कि मंदिर पर कोई हमला ना कर दे।
हम्म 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 हम्म
क्या बात है, ये गलत कह रहे हैं बिल्कुल।
एक और वीडियो है जिसमें ये कहा जा रहा है, जो कभी हमारी चौखट की गर्द चाटते थे आज उनसे हम डरते हैं। क्यों डरें, क्यों घबराएं, अरे कौन है वो? हमने इस मुल्क पर हजार बरस तक जहां बानी और हुक्मरानी की, चप्पे चप्पे के ऊपर हमारी अजमत के निशान हैं। ये बात याद रखो, नुकसान गैरों से नहीं अपनों से हुआ। टीपू सुल्तान के साथ गद्दारी मुसलमानों ने ही की थी।
बिल्कुल सही है।
इल्जाम ये लगता है कि आप बार बार
नहीं नहीं, टीपू सुल्तान से गद्दारी किसने की थी?
जी
बिल्कुल सही है। हमारे प्रॉफेट मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के नवासे पर तलवार चलाने वाले कौन थे? मुसलमान ही तो थे।
हम्म
बात सही है, टीपू सुल्तान से गद्दारी तो की ना।
लोग यही कहते हैं कि आप इतिहास का जिक्र करके अपने वोटर्स में रूलिंग क्लास का भाव भरते हैं, फिर भाजपा कहती है मुगलों से कौन लड़ा, जाट लड़े, कौन लड़ रहा है, हम लड़ रहे हैं।
नहीं, इतने ना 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 नहीं नहीं, सुनिए, तो भाजपा का और सपा का प्रॉब्लम यह है कि सपा कहती है भाजपा को हराना हमको वोट दो, बीजेपी कहती है मुगलों को हराना हमको वोट दो।
हम्म
हम तो एक हिस्टोरिकल फैक्ट बता रहे हैं, टीपू सुल्तान से गद्दारी हुई, बराबर हुई गद्दारी, टीपू सुल्तान से नहीं हुई गद्दारी, बिल्कुल हुई,
हम्म अच्छा ये बताइए, जब आपके पिताजी पॉलिटिकली यूं एक्टिव थे तब उनका आप लोगों को लेके क्या नज़रिया होता था? एक कहीं हमें पढ़ने मिला कि आप दस एक साल के थे, ओवैसीपुरा में भाषण दिया तो आपको झाड़ पड़ गई घर पे कि तुम ये सब क्यों कर रहे हो।
बहुत बहुत।
क्या?
नहीं नहीं, अब अब वो एक बाई इलेक्शन था उस उस ज़माने में आसिफ नगर असेंबली कॉन्स्टिट्यूंसी थी, वहाँ बाई इलेक्शन था, लेट डॉक्टर वज़ाहत रसूल खान साहब लड़ रहे थे, बड़े काबिल आदमी थे, तो वहाँ खड़े हो गए, कोई भाषण देने नहीं आया तो हम बोले हम कर लेते हैं।
हाँ। जी। कितने साल के थे आप?
चौदह पंद्रह साल थी, चौदह पंद्रह साल की उम्र थी होगी, तो खड़े हो गए, हम भाषण दे दिए।
अच्छा। फिर?
अब वो तो उसके बाद लोग बोले कि आप यहाँ जाइए वहाँ जाइए, तो एक दिन हमको पब्लिकली हमारे वालिद ने बहुत गुस्सा किया, डाइस पर खड़े कि नहीं ये सब तमाशे नहीं होंगे, बहुत गुस्सा किया, घर में भी समझाया, गुस्सा भी किया। और हमारी वालिद से इतने इतना अदब और मोहब्बत भी थी कि हम आँख में आँख नहीं मिला सकते थे।
अच्छा, ये अभी रघुराज प्रताप सिंह का जिक्र हो रहा था, वो भी यही बातें करते हैं, तो आपके बच्चे आपसे आंख मिला के बात कर पाते हैं?
अरे वो तो उल्टा हो गया अभी तो, अभी तो बहुत यानी वो अभी अभी वो उतना फॉर्मल नहीं रहा आजकल ये जनरेशन।
कैसा हो गया है? बेटियां आके आपसे जिद कर पाती हैं, बहस कर पाती हैं?
ओ ओ यस, बेटियां बेटियां बेटे, नो, अब अब वो, वो एक हमारे वालिद से हम लोग खाली उनकी आवाज़ सुनते तो हम लोग तो पानी पानी हो जाते।
अच्छा, जैसे हम लोगों की कुटाई होती थी, आपकी भी कुटाई हुई है?
अब कौन सा <laughs> नहीं, हम, मैं वालिद से नहीं, हमारे अम्मा से, अम्मा से बहुत बातें सुनता था, अम्मा से।
पिटाई नहीं हुई?
अरे भाई, कौन से बेटे को माँ की शफ़क़त का हाथ नहीं लगता।
हाँ,
और हमको यकीन है कि जिस जगह पर हमारे माँ का तमाचा लगा, इंशाअल्लाह वो जह-, जहन्नम में नहीं जाएगा। <laughs> अम्मा, अम्मा का, हमारी अम्मा, अल्लाह उनको अच्छा रखे, सेहत दे, उम्र दराज करे, बहुत हमारे लिए मेहनत की, अभी भी करती हैं, परेशान रहती
परेशान रहती। तो आप तो लिंकन इन से बैरिस्टरी पढ़ के आए, फिर ये नेतागिरी पहले से तय था क्या स्क्रिप्ट की पढ़ाओ?
जी। ना ना ना।
लोगों ने कहा ए आई एम आई एम के ऊपर लेबल लगा था रिक्शे वालों की पार्टी है, तो वकील साहब ने कहा कि लड़का इंग्लैंड से बैरिस्टरी करके आएगा तो कद ऊंचा हो जाएगा।
हम्म। अब देखिए, ये जो है ना कि ये उन गरीब मज़लूम अवाम, जिस ज़माने में हमने अप-, हमारे बुज़ुर्ग इस पार्टी का आगाज़ किए, उस ज़माने में लोग तो हमको इलेक्ट्रिक कनेक्शन भी नहीं देते लाउड स्पीकर के लिए। लोग हमारे, अ, पब्लिक मीटिंग में दो लोग, चार लोग आते थे खाली।
ये कब की बात कर रहे हैं आप?
ये हम बात कर रहे हैं आपसे उन्नीस सौ फिफ्टी एट, फिफ्टी नाइन, सिक्सटी की बात कर रहे हैं।
बिल्कुल शुरुआती दौर, क्योंकि लेट सिक्सटीज में तो आपके कॉर्पोरेटर जीतने लगे थे।
फिफ्टी सेवन, सिक्स, उन्नीस सौ साठ में जीते, उस वक्त भी सोलह जीते, उसमें पांच नॉन मुस्लिम थे।
हाँ। हम्म।
तो ये यही तो लोग थे जो लेकर आगे बढ़े। अब वो लोग रिक्शे वाले कहते हैं, भाई रिक्शे वाले इनको कहते हैं जो अब वो कहते हैं तो मुझे अब, अब किस क्या बोलेंगे लोगों को, देखे नहीं दौर वो लोग, देखे ही नहीं वो लोग दौर, जानते ही नहीं है ना वो लोग।
तो आपके पॉलिटिक्स में आने की भूमिका कैसे बनी? आप आना चाहते थे, आपके पिता चाहते थे, या आप भी वो जवाब देंगे जो सारे नेता देते हैं कि साहब जनता चाहती थी?
नहीं नहीं, मैं नहीं देख रहा हूँ जनता के, मैं नहीं कह रहा हूँ ना आपसे। हम अपनी पढ़ाई मुकम्मल करके वापस आए और, अ, हमारे, अ, बहुत बड़े पार्टी के बहुत बड़े, अ, ज़िम्मेदार थे, ट्रस्टी भी थे, अ, मरहूम गौस पीर साहब, और बहुत बहुत ज्ञानी थे, बहुत तजुर्बा। एक दिन हमसे मिलने आए, बोले कि क्या कर रहे हो? बोले हम सुन, सोच रहे हैं कि एल एल एम कर लें जाके यूएस में। तो वो टोपी पहनते थे, वो टोपी ऐसा रखे, उनका नास लगाते थे, नास लगाए,
वो तमाकू वाली सुनी?
हम्म, नास बोलते थे हम लोग उसको, यहाँ नहीं क्या बोलते नहीं मालूम, नॉर्थ में नास।
अच्छा, नाश।
बोले देखो पढ़े लिखे लोगों की बहुत ज़रूरत है। तो हम समझे नहीं क्या है,
हम्म।
मजलिस में शामिल हो जाओ, पार्टी में, पार्टी में शामिल हो जाओ।
मजलिस मतलब पार्टी में शामिल हो जाओ।
हम बोले ये क्या बोल रहे हैं आप, हम तो दिमाग में नहीं था। फिर उसके बाद फिर और भी लोग समझाए, बोले, बातचीत हुई। हम ऐसा नहीं है कि हमको कोई फोर्स करके लेकर आया, तो उसके बाद वालिद साहब से हमारी बातचीत हुई, हमारे पार्टी प्रेसिडेंट जो थे, तो उन्होंने कहा सोच लो, अगर तुम आ गए तो तुम्हारा वक़्त ख़त्म, तुम्हारा कोई वक़्त नहीं रहेगा और बहुत मुश्किलात तकालीफ उठाना पड़ेगा।
हम्म।
तो हमको ये सम, समझ में नहीं है ये बात कि तुम्हारा वक़्त ख़त्म और बड़ी मुश्किलात तकालीफ उठाना पड़ेगा, हमको समझ में नहीं आई बात वहाँ।
हम्म। हम्म।
तो खैर फ्रेश फ्रेश थे, बार एट लॉ थे, बड़ा शौक़ था जैकेट पहनने का। <laughs>
हम्म।
तो उसके बाद हमको जब आ, जब हम एक ही सिंगल एमएलए बने और जब भागना पड़ा, दौड़ना पड़ा, हम बोलते थे समझ में नहीं आया कि क्या क्या कर लिए, ये क्या काम है ये। बहरहाल बहुत सीखना पड़ा और हम शुक्रगुजार हैं अल्लाह के, और जो साथ हमारे वालिद दूसरे लोग से हमने बहुत सीखा, उन्होंने सिखाया हमको।
अच्छा एक बात बताइए, आपने अभी ड्रेस का जिक्र किया, लोग ये भी कहते हैं कि आप कन्फर्मिस्ट हैं, आप अपने इलेक्टोरल कॉलेज को देखते हुए हर वक्त टोपी दाढ़ी एक खास तरह से इस तरह का पहनावा रखते हैं। लोग कह रहे हैं कि ऐसी भी तो लीडरशिप आएगी, आपका जैसे जैकेट पहनने का दिल था तो आप जैकेट क्यों नहीं पहनते हैं, क्यों हमेशा इसी लिबास में रहते हैं?
पहनते थे। नहीं नहीं, देखिए दाढ़ी छोड़ना तो सुन्नत है, फ़र्ज़ भी है, उसमें बुरी बात क्या है।
हाँ,
कई मुसलमान दाढ़ी छोड़ते हैं। मैं तो इंग्लैंड से दाढ़ी छोड़ा था जब मैं लॉ कर रहा था।
हम्म, इसको दाढ़ी छोड़ना बोलते हैं।
दाढ़ी दाढ़ी रखते हैं ना भाई, दाढ़ी रखते हैं, दाढ़ी रखते हैं तो वो सुन्नत है, फ़र्ज़ भी है।
अच्छा, हाँ,
दाढ़ी हमने दाढ़ी रखी तो उसमें बुरी बात क्या है।
ये व्याख्या इसकी इस तरह से।
नहीं सुनिए सुनिए, और शेरवानी सेंटर हॉल में चलिए, हम ले जाते हैं कभी आपको पार्लियामेंट के जब बन जाएगा।
जी बताइए। हाँ हाँ, आपने पहले भी ये जवाब दिया है, बताइए।
अरे भाई देख ली देख लीजिए ना कितने कितने प्रधानमंत्री कितने प्रेसिडेंट्स पहनते हैं, उसमें बुरी बात क्या है, बुरी बात क्या है।
हाँ, और लोग कह रहे हैं कि न्यू एज लीडरशिप दिखे भी तो न्यू एज जैसी,
हाँ क्यों क्या है उसमें, तो हम तो न्यू एज न्यू एज के जितने मॉडर्न डिवाइसेस पूरा इस्तेमाल कर रहे हैं।
बाइक पे चलते हैं,
lallantop पे आ गए हैं, डिजिटल पे आ गए, बाइक पे चलते हैं।
डिजिटल पे आ गए।
तो इसमें देखिए कपड़ों को देखना क्या है भाई, महात्मा गांधी कौन से कपड़े पहनते थे, मैं देश को आज़ाद करवाया।
जी
ये इतना फोकस कपड़ों पे क्यों होता है, नहीं होना चाहिए भाई।
नहीं होना चाहिए।
आपको कपड़ों से क्या करने का है मेरे।
आप ये सब बातें कर रहे हैं, पर एक आपके राजनीतिक विरोधी हैं जो कहते हैं कि आपकी सब बातें धूर्तता से भरी हैं, आपके खिलाफ चुनाव भी लड़े हैं, सियासत के एडिटर जाहिद अली खान, बड़े इल्जाम लगते हैं उनके अखबार में आपके ऊपर, वक्फ की जमीनों पे कब्जे से लेके तमाम, क्या कहेंगे?
हम्म। नहीं नहीं, वो लिखते हैं, आज भी लिखते हैं, नहीं लिखते हैं अलग बात है। बुजुर्ग हैं, अभी, अभी बीमार हैं, अभी उनके बारे में कुछ नहीं कहूँगा, दुआ करूँगा कि अल्लाह उनको सेहत दे दे, अच्छे हो जाएं वो।
हम्म, अभी दुआ कर रहे हैं, जब वो चुनाव लड़ते थे तो उनके ऊपर हमला करवाते थे, ऐसा इल्जाम है, ये उन्होंने कहा है।
ना ना ना, गलत बात है। 2009 में नहीं नहीं ठीक है, उन्होंने कहा होगा। 2009 में वो चुनाव हमारे ख़िलाफ़ लड़े, तेलुगु देशम पार्टी ने आ, और एक महाकुटुमी बनी थी जिसमें लेफ्ट लेफ्ट पार्टीज़ भी थे, टीआरएस भी थी, उन सब ने मिलकर हमारे से मुकाबला किया।
हम्म, जी, हम्म,
वो एक लाख वोट से हारे।
अच्छा, आप मुकाबले की बात कर रहे हैं। एक अंग्रेजी की थ्योरी है good cop bad cop theory.
अच्छा, अब आप आप वही सवाल कर रहे हैं, हम तो समझे कि सवाल मुख्तलिफ होगा, मगर आप आप अच्छा ठीक है, करिए करिए करिए, गुड कॉप को good गुड कॉप बैड कॉप, अच्छा करिए करिए करिए।
कौन सा सवाल है? देखिए ऐसा है, आप पहली दफा विस्तार से बात कर रहे हैं, आपको लग रहा होगा कि ये सवाल मैं दस बार जवाब दे चुका हूं।
नहीं नहीं, आप पूछिए पूछिए पूछिए, नहीं पूछ लीजिए,
मैं मेरी बात तो सुन लीजिए, मैं वो सवाल नहीं पूछूंगा तो लोग कहेंगे कि वो सवाल क्यों छोड़ दिया जब इतने विस्तार से बात हुई।
न नहीं रे पूछिए पूछिए, हम तो समझ रहे थे कि कोई नया सवाल होगा, चलिए पूछिए।
नए भी आएंगे। देखिए कितने तो नई नई चीजें मैं सुंदरलाल कमेटी से लेके कहाँ कहाँ आपको कितने दिनों के बाद ले गया।
हाँ हाँ हम्म, चलिए, गुड कॉप बैड कॉप क्या।
ये आपके भाई अकबरुद्दीन ओवैसी और उनका वो भाषण, देखिए जनता ने भी बड़े सवाल उसी पे पूछे।
<laughs> वो भाषण जो भी था नहीं था वो कोर्ट फैसला करेगा,
हम्म,
और उस पर उनको केस बुक हुआ।
आपकी क्या सलाह थी उनको कि उनको अपनी जबान से तलखी हटानी चाहिए, राजनीतिक विरोधियों के प्रति शिष्टाचार रखें?
नहीं, उन पर उन पर उन पर केस बुक हुआ, वो जेल को गए, कोर्ट से ज़मानत हुई उनको, और इंशाअल्लाह ताला कोर्ट इंसाफ करेगा।
हम्म, एक सवाल ये भी उठा कि आप कह रहे हैं कि हम इतना कौम की मदद करते हैं, लोगों की मदद करते हैं, लेकिन उस मदद के उलट आपकी प्रॉपर्टी को लेके भी विरोधी सवाल उठाते हैं कि साहब इनकी एफिडेविट देखिए, 2004 में बोले उनतालीस लाख की संपत्ति है, अब वो 9 करोड़ की हो गई, भाई की तो 4 करोड़ से बढ़ के 24 करोड़ हो गई 15 साल में।
हम्म हम्म लोग ये नहीं जानते, सु, सुनिए सुनिए लो, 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 लोग ये नहीं जानते कि 1957-58 में हैदराबाद में ब्यूक गाड़ी होती थी, बहुत कम लोगों के पास, वो मेरे दादा के पास थी।
जी, क्या है आपकी कमाई के जरिया विधायक और सांसद की तनख्वाह के अलावा? हम्म, जी, हम्म, हम्म,
अब ब्यूक गाड़ी 57-58 में ज़्यादा लोगों के पास नहीं थी, वो अपने वक्त के बहुत बड़े वकील थे।
हम्म, तो आप कह रहे हैं कि ये एंसेस्ट्रल प्रॉपर्टी रिफ्लेक्ट होती है।
हाँ है, बिल्कुल है, जो भी हम अब डिक्लेयर कर दिए ना, अब इसमें अब देख लीजिए, सब चीज़ डिक्लेयर करना पड़ता है सबको, उसमें कुछ छुपाने की कोई बात ही नहीं है।
हम्म, एक इल्ज़ाम और लगता है कि आपके तो मुख्यमंत्री तेलंगाना केसीआर से बड़े अच्छे ताल्लुकात हैं, लेकिन उन ताल्लुकातों का इस्तेमाल आप अपने फ़ायदे के लिए करते हैं, जहां फ़ायदा नहीं होता है वहां जोर नहीं डलवाते हैं। कहा गया एक एमजे अकबर करके डायरेक्टर ऑफ माइनॉरिटी वेलफेयर थे, वो आपके कहे से नहीं चल रहे थे, आपने उन पे तमाम इल्ज़ाम लगवा के उनका ट्रांसफ़र करवा दिया।
माइनॉरिटी
वेलफेयर के डायरेक्टर थे,
मैंने नहीं किया, मेरे को अब अब माइनॉरिटी वेलफेयर के डायरेक्टर के पीछे हम क्यों पड़ेंगे भाई?
क्योंकि वो वक्फ पे आपके जो अवैध कब्जे थे उन पर कार्रवाई कर रहे थे।
देखिए आज देखिए, अगर कोई बता दे, और हम तो कई लोगों पर क्रिमिनल डिफेमेशन डाल भी चुके हैं, वो कोर्ट में फैसला हो जाएगा।
जी, हम्म, हम्म,
ये इल्ज़ामात लगाना इनके पास टाइम पास है और कुछ नहीं है।
नाइनटीन नाइन्टी फोर जो हम एमएलए बने, हाउस कमेटी हमारे रिप्रेजेंटेशन बनी थी ऑन वक्फ प्रॉपर्टीज, उसकी रिपोर्ट उठा के पढ़ लीजिए, कोई भी
जी। जी। हम्म।
रिपोर्ट उठा के पढ़ लीजिए, देख लीजिए क्या है। तो कब्जा कौन सी प्रॉपर्टी का बताइए तो सही।
हम्म।
आप इल्ज़ाम लगाइए, हम क्रिमिनल डेफिनेट नोटिस दिए उन लोगों को, मतलब चलो बताओ कहाँ है, बताओ। कई लोग माफ़ी चाह लिए, हाँ बताइए, हम बताइए कहाँ है, कौन सा है बताइए।
अच्छा। हम्म। हालांकि एक जगह से तारीफ भी आई है, जो भी है ऑन रिकॉर्ड आना चाहिए। उन्होंने कहा अब Asaduddin Owaisi ये सुनिश्चित करते हैं कि हैदराबाद में दंगा ना हो और प्रशासन को बड़ा कोऑपरेट करते हैं। 2013 के बाद से कोई सांप्रदायिक बलवा नहीं हुआ।
देखिए शुरू से हम नहीं चाहते गड़बड़ हो,
पहले क्यों होता था?
पहले सरकार चाहती थी होना, बिल्कुल सब चाहती थी, बिल्कुल चाहती थी।
कांग्रेस की, तेलुगु देशम पार्टी की।
आज ये टीआरएस सरकार एक आ, को क्रेडिट देना चाहिए उनको,
हम्म।
चंद्रशेखर राव को क्रेडिट देना चाहिए।
जी।
अच्छा, फ़ायदा की बात कर रहे हैं, साठ हज़ार बच्चे पढ़ रहे हैं, अच्छा अब शुरुआत में हम आपसे हम जिक्र किए इसका, तो वो क्या था फिर, किसका फ़ायदा नुकसान हुआ?
जी।
गरीब बच्चे पढ़ रहे हैं ना। हाँ, उनसे और काम करवाना है हमको, वो शिकायत हमको उनसे है, हम शिकायत करते रहते हैं उनसे कि सर ये काम नहीं हुआ, काम करवाइए। अभी हमारे कॉन्स्टिट्यूंसी में एक कारवान असेंबली सेगमेंट है, दो सौ नब्बे करोड़ की सीवरेज लाइन सैंक्शन हुई है पूरी विधानसभा में, दो सौ नब्बे करोड़ की गवर्नमेंट का अब इंशाल्लाह मार्च में, फरवरी एंड में उसका इनाग्रेशन होगा। चंद्रायन गुट्टा अकबर कॉन्स्टिट्यूंसी में और एक दिए हैं प्रपोजल कि वहाँ तीन सौ करोड़ का सीवरेज लाइन चाहिए, वहाँ भी कराएंगे। तो डेवलपमेंट के ऊपर तो सरकार से पूछना चाहिए, बोलते हैं, लड़ते हैं, शिकायत करते हैं, काम करवाते हैं, तो होना चाहिए ना।
चलिए आखिरी में हमारे सोशल मीडिया पार्टनर हैं कू, वहाँ पे बहुत सारे सवाल आए हैं, वो सवाल पूछ लेते हैं, लंबी बातचीत है, इसको आखिरी पड़ाव की तरफ ले जाते हैं। शिव बालक ने कहा यूपी में 100 सीट पर लड़ने का ऐलान कर रहे हैं, तेलंगाना में क्यों नहीं लड़ते हैं इतनी सीटों पर, वहां क्यों 8 तक महदूद रह जाते हैं?
तेलंगाना में कितने असेंबली सीट है, कितने हैं?
हम्म।
चार सौ हैं, चार सौ है तेलंगाना में, नहीं है।
नहीं
तेलंगाना में हम लोग जो लड़ते हैं, पिछले बार हमने दो हज़ार चौदह में हमने अट्ठाईस या उनतीस सीट लड़े थे, दो हज़ार अठारह में हमने आठ सीट लड़े,
हम्म। वही आंकड़ा लिखा है शिव बालक ने।
आठ में सात जीते। और हमने खुल के कह रहा हूँ, हमने अपील की जनता से कि आप टीआरएस के हक में अपना वोट दीजिए।
हम्म।
टीआरएस जीती वहाँ पर, कामयाब हुई, काम हो रहा है।
तो वहां क्यों नहीं कर रहे हैं गठजोड़ की नहीं और पार्टियों से पूरे पैन तेलंगाना अपील बढ़ाने के लिए?
अरे क्यों करेंगे?
टीआरएस के साथ खुश हैं इसलिए।
नहीं, टीआरएस साथ भी खुश होने के साथ हम, हम अपनी ताकत पे जीतते हैं वहाँ पर, अपनी ताकत पर जीतते हैं हम।
हम्म।
चौवालीस हमारे म्युनिसिपल कॉरपोरेटर्स स्ट्रेंथ बरकरार है। अमित शाह, योगी कैंपेन की आकर चार चार पाँच पाँच घंटे पूरा बीजेपी का उतर गए मैदान में हमारे हमारे कॉन्स्टिट्यूंसी में।
इतनी मोहब्बत है आपकी और भाजपा वालों के बीच।
अब आप देखिए, अब आप पूछिए, अब आप बताइए, अरे बाबा जो है, बाबा साढ़े चार घंटे बस में फिरे हमारे कॉन्स्टिट्यूंसी में।
आप योगी आदित्यनाथ की बात कर रहे हैं?
हाँ हाँ हाँ
मेरे लिए जरूरी है कि मैं आपके रूपकों को क्लियर करूं दर्शकों के लिए।
हाँ, बाबा फिरे, महाशय, बाबा, भैया,
मोहतरम, महाशय, भैया और राहुल गांधी के लिए क्या बोला था आपने?
हाँ, जो भी बोला, नौजवान नेता।
नौजवान नेता और बाबा।
अच्छा बाबा अमित शाह साहब आ गए हमारे कॉन्स्टिट्यूंसी में, एक घंटा।
वो ये कहते हैं कि हमारे लिए कोई चुनाव छोटा बड़ा नहीं, हर चुनाव पार्टी के प्रसार के लिए जरूरी है।
हाँ ठीक है, अरे भाई ठीक है, हमारे लिए भी तो छोटा नहीं है ना।
हम्म।
और जहां पर अमित शाह आए वही वार्ड हम जीते, और उस वार्ड में अट्ठारह हजार नॉन मुस्लिम थे, जिसमें से साढ़े सात हजार वोट हम हमारे गौस को मिले।
अगला सवाल दिव्यांश मिश्रा का सवाल है, क्या Asaduddin Owaisi हिंदुओं के खिलाफ हैं?
नहीं, हरगिज नहीं। मेरे दिलो दिमाग के किसी कोने में ना कभी था, ना कभी है, ना कभी रहेगा। मैं किसी मजहब का खिलाफ ना था, ना, ना हूं, ना रहूंगा कभी इंशाअल्लाह। मेरी लड़ाई अलग है।
क्या है लड़ाई?
मेरी लड़ाई यह है कि मुझे मेरा हिस्सा मिले। आप इक्वालिटी की बात करते हैं तो संविधान में सब्सटैंटिव इक्वालिटी होना चाहिए ना।
जी।
अगर Uttar Pradesh में कितने मुसलमानों के पास दो एकड़ जमीन है, वन पॉइंट पाँच एकड़ जमीन, one point seven zero. Uttar Pradesh सबसे ज्यादा अनएम्प्लॉयमेंट कौन, अनएम्प्लॉयड कौन है? मुसलमान है। Uttar Pradesh में सबसे कम ग्रेजुएट किसके? मुसलमानों के हैं। Uttar Pradesh में इकहत्तर परसेंट मुसलमान पंद्रह साल के या तो कभी स्कूल नहीं गए, सिर्फ प्राइमरी तक पढ़े। कौन जिम्मेदार है इसका बताइए ना? मैं जिम्मेदार हूं। हम तो तेलंगाना में क्या काम किया बता रहे हैं आपको। अट्ठाईस फीसद जेल में है अंडर ट्रायल, कौन जिम्मेदार है इसका?
क्या आप ये कह रहे हैं? और मुझे यहाँ पर आपकी प्रोफेसर प्रदीप छिब्बर के साथ की बातचीत भी याद आ रही है, वो लंबा इंटरव्यू, कि जिन लोगों को मुस्लिमों ने वोट दिया उन्होंने मुस्लिमों की शिक्षा के लिए काम नहीं किया।
यकीनन नहीं किया। आज भी हम पूछ रहे हैं कि योगी आदित्यनाथ की सरकार ने कितने स्कूल खोले मुस्लिम बाहुल इलाकों में, बताइए। चलिए।
वो तो ये कहते हैं कि हम धर्म देख के नहीं खोलते हैं। वो बोले कि हमने सड़क बनाई सब चलेंगे, लॉ एंड ऑर्डर अच्छा हुआ सबके लिए हुआ।
अरे हम, अच्छा चलिए बात मान लिया, इनकी झूठ है बात मानता हूं। ये बात बताइए कि प्रधानमंत्री ग्रामीण आवास योजना में कितने मुसलमानों को आपने घर दिया? हम आरटीआई एप्लीकेशन डाले, सैंक्शन हुआ, किसी को मिला नहीं।
आप ये कह रहे हैं प्रधानमंत्री ग्रामीण आवास योजना में किसी भी, हाँ, एक को भी नहीं मिला,
बिल्कुल आवास योजना में सैंक्शन बहुत हुए, सैंक्शन हुए, फिजिकली नहीं मिला, नहीं मिला। बताइए, चलिए हम बता रहा हूं आपको, आरटीआई एप्लीकेशन दे देते हैं अभी आपको, व्हाट्सएप करा देते हैं आपको। सैंक्शन बहुत हुए, हाँ, मिला नहीं, मिला नहीं, फिजिकल फिजिकल पोजीशन नहीं दिया गया किसी को भी।
सैंक्शन हुए, बना नहीं, मतलब सैंक्शन हुआ और मिला नहीं, मतलब
मिलना भी चाहिए ना भाई। आपने दे दी, आपने कहा ये नंबर, वो नंबर दिखाइए हमको। अच्छा, एमएसजीबी का प्रोग्राम दो दो हजार उन्नीस बीस में ग्यारह सौ करोड़ आए Uttar Pradesh के लिए, ग्यारह परसेंट खर्चा किया आप,
हम्म।
ग्यारह परसेंट खर्चा किए।
निसार खान का सवाल है, चंद्रशेखर के साथ गठबंधन क्यों नहीं हुआ?
नहीं हुआ, नहीं हुआ,
अरे इतना मुखर होके बात करते हैं, थोड़ा खुल के बताइए।
नहीं, नहीं हुआ ना। हम तो आपसे शुरू में ही कह दिए थे कि शिवपाल साहब के पास चंद्रशेखर रावण साहब, हम और
तो वो भी अकेला चलो रहे हैं तो उनको आप ले लेते, कहाँ बात फंस गई?
अब नहीं हुआ, क्या नहीं, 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 अरे भाई नहीं हुआ तो नहीं हुआ, अब वजह कुछ भी होगी, अब उसमें अब डीप में जाना नहीं है।
अरे आपके समर्थक, आपके विरोधी सब जानना चाहेंगे वजह क्या रही।
मगर मैं उनकी बड़ी इज्जत करता हूँ, बड़े बहादुर हैं वो।
आप उनकी भी इज्जत करते हैं, शिवपाल जी की भी करते हैं, मायावती जी की भी करते हैं, तीनों आपके राजनीतिक विरोध में हैं।
हाँ बिल्कुल, हाँ बिल्कुल इज्जत करता हूँ उनकी मैं। विरोध करेंगे जरूर मेरा, मैं भी उनका विरोध करूंगा, मगर इज्जत करूंगा।
हम्म, अच्छा, मोहम्मद अख्तर का सवाल है कि सीटें कम पड़ी, कोई भी सरकार बनाने की स्थिति में नहीं रहा तो किसके साथ जाएंगे?
दस तारीख के दिन बताएंगे, दस तारीख के दिन तो हो गया सवाल पहले।
अच्छा, आपकी पार्टी का कोई यूथ विंग नहीं है,
अरे क्या बोल रहे हैं,
तो जो दर्शक हैं उनके सवाल हैं।
अरे अरे क्या बोल रहे हैं, इनको मालूम ही नहीं।
हम्म,
यूपी में है, महाराष्ट्र में है, सब जगह पर है। और हम कहाँ भी, indian politics तो कोई बूढ़ा ही नहीं होता।
कोई बूढ़ा नहीं होता। ये क्या, अच्छा आपको भी कई लोग युवा नेता बोल देते हैं क्या?
हम तो कहते हैं,
देखिए वो इंटरव्यू सीरीज में तो 40 अंडर 40 वाला था ही मामला।
हम तो उनको बोलते हैं भैया दाढ़ी देख लो वाइट हो गई है, बस करिए।
हम्म,
पर हमारे पॉलिटिक्स में तो indian politics हम <laughs> नहीं नहीं हम नहीं कहते।
इसीलिए आप राहुल गांधी को युवा नेता बोल रहे थे। मिलते हैं कभी उनसे, बात होती है?
हाँ कभी कभी उनसे, हम जब यूपीए में थे तो कोऑर्डिनेशन मीटिंग में आते थे तो उनसे मुलाकात होती थी।
क्या इंप्रेशन है आपका उनके बारे में?
हम कुछ नहीं बोलना चाह रहे हैं भाई, बड़े ये बड़े परिवार के लोग हैं, हम क्या बोलेंगे। हम तो ट्विंक ना ना हम ट्विंकल ट्विंकल लिटिल स्टार हैं।
वो कहेंगे आप भी बड़े परिवार के हैं। अच्छा, वो बिग स्टार, आप लिटिल स्टार।
हाँ हाँ नहीं वो स्टार नहीं बोल सकते, उनको कुछ बोलना ही पड़ा भाई। तो मोदी जी गले लपेट लिए हो तो नो कॉन्फिडेंस मोशन में इतना तारीखी काम किया उन्होंने।
वो ये बोले ना कि हम नफरत की राजनीति के खिलाफ है इसलिए गले लगे।
हाँ हाँ गले लगे, अच्छा है गले लगे आप।
मोदी जी ने कहा गले पड़े, आपको ऐतराज है क्यों लगे?
मन मन डोले तन डोले का मामला है ये, समझे ना आप।
हिंदी फिल्मी गाने बहुत सुनते हैं आप,
नहीं नहीं ये तो अब ये तो सबको याद रहता है ना, ये ये कौन से याद नहीं रहता है, गाने नहीं सुनते हम।
ये समझ में नहीं आ रहा मुझे। कुछ लोगों पे आप इतना खुल के टिप्पणी करते हैं, राहुल गांधी का जिक्र आया तो आप कुछ नहीं बोले, चंद्रशेखर रावण का जिक्र आया तो कुछ नहीं बोले।
नहीं हाँ मैं नहीं देखिए देखिए नहीं देखिए मैंने कहा मैं चंद्रशेखर रावण की इज्जत करता हूँ।
हम्म, और राहुल गांधी की
राहुल गांधी पॉलिटिशियन है और क्या है।
क्या Asaduddin Owaisi राहुल गांधी की इज्जत करते हैं?
नहीं इज्जत कर इज्जत करने के लिए मेरा एक अलग पैमाना है किसी के लिए, वो उस पैमाने पर नहीं उतरता।
क्या है वो पैमाना?
वो बहुत लंबी बहस होगी, छोड़िए ना।
अरे बता दीजिए।
अरे अब आप छोड़ दीजिए ना, अब आप छोड़ दीजिए। मैं उनकी माता जी की बड़ी इज्जत करता हूँ।
sonia gandhi जी की करते हैं।
हाँ बड़ी मोहब्बत से।
प्रियंका से कभी बात हुई? प्रियंका गांधी बहुत एक्टिव हैं यूपी में।
नहीं आज तक आज तक नहीं मिला मैं।
नहीं
मैं मैडम sonia gandhi यूपी यूए यूपीए में बड़ी शफ़क़त से, इज्जत से पेश आती थी हमसे। अच्छा। आज भी हम जब उनको देखते हैं सलाम करते हैं पार्लियामेंट में।
सलाम। राहुल को नहीं।
ये राहुल तो ऐसा हाय होता है, हाय होता है
हाय। <laughs> अकबरुद्दीन ओवैसी यूपी में प्रचार करने क्यों नहीं आ रहे हैं?
कि तबीयत ठीक नहीं रहती ना लोग, भाई उनको जब जानलेवा हमला हुआ उनकी तबीयत ठीक नहीं रहती, उनकी तबीयत लोग जानते नहीं है ना।
क्या हो गया?
आदमी तकलीफ में रहता है भाई। एक आदमी को आप तीन तीन गोलियां मारेंगे, छब्बीस चाकू से मारेंगे और मौत के मुंह से आदमी आठ दिन दस दिन वेंटिलेटर पे रहता है, और फिर एक ऑपरेशन नहीं हुआ, फिर उसके डेढ़ महीने के बाद एक ऑपरेशन हुआ। तबीयत ठीक नहीं रहती ना उनकी।
तो उनका ज्यादा मूवमेंट नहीं होता है।
नहीं नहीं होता है, मगर आप जब मौत के मुंह से कोई वापस आता है तो आपकी वही लाइफ कैसा रहेंगी। अकबरुद्दीन ओवैसी के बारे में मैं आपको एक बार आपको हैदराबाद आना पड़ेगा सौरभ साहब, आपको आकर देखना पड़ेगा कि अकबरुद्दीन ओवैसी दस हजार बच्चों को फ्री में स्कूल में पढ़ाते हैं, फ्री में, बेहतरीन बड़ी बड़ी इमारतें हैं स्कूल की, दस हजार बच्चों को फ्री में स्कूल पढ़ाते हैं, फ्री में। और ड्रॉ होता है एडमिशन का, एक ही परिवार से एक आदमी पढ़ेगा, एक ही परिवार से।
एक तरफ ये दावे हैं जी,
अच्छा दूसरी दूसरी बात सुनिए, जितने उनके कॉन्स्टिट्यूंसी में जो लोग बच्चे यतीम हो गए कोविड से, चाहे वो हिंदू हो या मुसलमान हो, उनके एजुकेशन का इंतजाम करा रहे हैं। भाई हम तो इनसे अपील करेंगे जो लोग उनके खिलाफ में बिल्कुल रहिए।
आप सब भाजपा के नेताओं को बुलाते क्यों नहीं हैं?
अरे भाई भाजपा के
क्योंकि छवि तो यही है कि अकबरुद्दीन भड़काऊ भाषण, उल जलूल बात।
अक, आ वो वो अकबरुद्दीन ओवैसी को आज से तीन दिन पहले बहुत बड़ी मंदिर के लोगों ने आकर उनका सम्मान किया कि उन्होंने कुछ काम वाम कराया उनका। लो हम तो दावत देंगे कि एक बार आइए देखिए हमारा काम क्या करते हैं हैदराबाद।
भाजपा वालों को भी दावत है।
नहीं भाजपा वाले खुद काम कराते हैं, बड़े नेता नहीं, उनके जो बूथ लेवल के लोग होते हैं आते काम कराते हैं, हम उसे फोन करते बोलिए ये काम करा दीजिए, बिल्कुल कराएंगे, क्यों नहीं कराएंगे काम।
हम्म, भाजपा वालों के भी ओवैसी साहब काम करवाते हैं।
भाई भाजपा हो, कांग्रेसी हो, टीआरएस हो, हम तो सबके एमपी है ना। काम काम से क्या है, काम अगर पब्लिक के पब्लिक का काम होगा तो काम कराएंगे, आइडियोलॉजिकल काम होगा तो नहीं करेंगे। ना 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 वो नहीं होगा।
आइडियोलॉजिकल में दिक्कत है। अगला सवाल है, आप अपने बेटे सुल्तानुद्दीन के लिए जमीन तैयार कर रहे हैं, क्या परिवार के बाहर से कोई मजलिस का सदर बन सकता है?
क्यों नहीं बन सकता है? कॉन्स्टिट्यूशन, पार्टी का कॉन्स्टिट्यूशन कोई बन सकता है।
फिर बना क्यों नहीं अभी तक?
अरे बनेगा, कभी तो बनेगा, क्यों नहीं बनेगा? कॉन्स्टिट्यूशन है पार्टी का, कोई बन सकता हो तो पार्टी डिसाइड करेगी, पार्टी डिसाइड करेगी ना।
विनीता का सवाल है, देखिए आप कहेंगे कि मुझे लगा था नए सवाल, आप हमेशा कानून की बात करते हैं, भाई ने पंद्रह मिनट वाला बयान दिया, सोशल मीडिया पर आज भी वायरल है।
और उसका जवाब दे, इसका जवाब दे चुके हैं हम आपको पहले।
अच्छा, ये सवाल देखिए खूब पूछा गया, अतीक चौधरी का सवाल है।
हम्म।
ये डॉक्टर अयूब की पीस पार्टी, मौलाना रश्दी की उलेमा काउंसिल, इनसे गठबंधन क्यों नहीं किया? विचारधारा एक, मुसलमानों के भले की बात सब करते हैं, क्यों नहीं हुई?
हम्म, उनसे कोई बातचीत नहीं हुई हमारी, नहीं हुई बातचीत, नहीं हुई बातचीत, वो बातचीत ही नहीं हुई उनसे कोई।
तो लोग आपकी मंशा पे सवाल उठा रहे हैं।
ना ना हम देखिए अब अब भागीदार
क्या आपको लगता है कि सिर्फ Asaduddin Owaisi ही मुसलमानों की राजनीति कर सकते हैं?
ना, अरे हम कहाँ बोल रहे हैं, हम कर रहे हैं, हम हम क्या वो, वो हमारे पास क्या है, वो है क्या आईएसआई मार्क हम मारते हैं क्या, हम ही हैं?
जी,
अरे हम कहाँ हैं भाई, सब कंपटीशन रहा है, कंपटीशन होगा,
उलेमा काउंसिल से कोई बात नहीं हुई कभी भी,
कोई कोई बात नहीं हुई,
पीस पार्टी से
बिल्कुल ना, नहीं मालूम भविष्य में क्या हो सकता है, मुझे नहीं मालूम।
भविष्य में भी नहीं होगी। संदीप उपाध्याय ने पूछा है क्या आप मऊ में मुख्तार अंसारी के खिलाफ कैंडिडेट उतारेंगे?
मुझे शौकत साहब से पूछना पड़ेगा, कैंडिडेट हम दे रहे हैं, मुझे अचानक याद नहीं है, पूछना।
सामने खड़े हैं, पूछ लीजिए।
बताओ शौकत, नहीं देंगे, नहीं नहीं दे रहे हैं, नहीं दे रहे हैं, तो उस सीट हमको नहीं आई ना, अब अलायंस में सीट नहीं है तो हम क्या करेंगे?
मना कर रहे हैं, क्या वजह है?
गठबंधन
किसको गई है? बामसेफ को गई है,
वामन मेश्राम साहब को गई है।
वामन मेश्राम साहब।
हम्म
उज्जवल देव का सवाल है, हालांकि मुझे पता है इस पे आप क्या बोलेंगे, 2024 में किसके साथ जाएंगे, यूपीए या तीसरा मोर्चा?
हम्म। <laughs>
24 में बताएंगे।
नहीं, चौबीस का अभी तो बहुत दूर है, अभी तो बाईस है ना।
निसार खान का सवाल है, हैदराबाद को छोड़कर कहीं और से सांसदी का चुनाव लड़ना हो तो कहां से लड़ना चाहेंगे?
एक ही जिम्मेदारी निभाना बड़ा मुश्किल काम है, अब कहाँ कहाँ लड़ पाएंगे।
सम्राट गौतम का सवाल, इस लंबी बातचीत का आखिरी सवाल, पर यह सवाल वो है जिस पर खूब बहस भी होती है। क्या आप दो बच्चों की पॉलिसी से सहमत हैं?
सम्राट साहब को नरेंद्र मोदी सरकार ने दिसंबर
21 में
2021 नहीं
संसद में जो जवाब दिया था
उस suprime court में जो एफिडेविट डाला कि हम बीजेपी के कोई करीबी आदमी ने डाला केस, तो सरकार ने जवाब दिया कि हम टू चाइल्ड नॉर्म के खिलाफ हैं,
जी, हम्म हम्म। ऐसी किसी पॉलिसी पे केंद्र सरकार विचार नहीं कर रही है।
नहीं करें, हम टू चाइल्ड नॉर्म के खिलाफ हैं, कहा इसकी जरूरत नहीं है भारत को।
हम्म। हम्म
क्यों? क्योंकि टीएफआर रेट हम हासिल कर चुके हैं, टीएफआर रेट हासिल कर चुके हैं, यूपी में भी करीब करीब जो था वो टारगेट पहुंच चुके हैं।
हम्म 2.1 पे है अभी। हम्म
अब सवाल ये पैदा,
ये वो रेट है कि एक दंपत्ति के कितने बच्चे,
हाँ, जितने नहीं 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 कितने लोग पैदा हो रहे और कितने लोगों का इंतकाल हो रहा, हाँ हाँ, तो वो टीएफआर बोल।
हाँ, और वो जो रेशियो निकलता है जी।
तो अब ये बताइए कि इसमें इनका ये सवाल होना चाहिए था कि भारत में जो डेमोग्राफिक डिविडेंड है वो कब तक लास्ट करेगा?
जी, हम्म।
जो यंग पॉपुलेशन है किसी भी दुनिया में, विश्व में, वो डेमोग्राफिक डिविडेंड नहीं है।
जी। जी।
नरेंद्र मोदी जी डेमोग्राफिक डिविडेंड को इस्तेमाल ही नहीं कर रहे हैं।
हम्म।
2.9 अनएम्प्लॉयमेंट था 17 में, अब अनएम्प्लॉयमेंट रेट यूपी में 4.5 के ऊपर हो गया।
हम्म। जी।
Diploma holders, technical education, graduate holders 51% के ऊपर लोग बेरोजगार हैं।
हम्म।
आप लॉज में घुस के लाठी चार्ज कर देते हैं बच्चों पे रेलवे के एग्जाम में, एनटीपीसी के एग्जाम में। ये डेमोग्राफिक डिविडेंड का इस्तेमाल क्यों नहीं कर रहे?
ये बताइए, ये सोशल मीडिया पे खूब इस्तेमाल होता है, मुसलमान मुसलमान बहुत बच्चे पैदा करते हैं, ऐसा वैसा,
अरे सब ये बात, बात, अरे सब बकवास है ना, झूठ है। जब टीएफआर रेट सबका गिर रहा है तो किस मुसलमान का नहीं गिर रहा है कि टीएफआर रेट?
इस नैरेटिव को कैसे काउंटर किया जाना चाहिए?
नहीं, ये तो बकवास है, इसमें हकीकत से कोई ताल्लुक ही नहीं है, कोई ताल्लुक ही नहीं हकीकत से।
हम्म।
क्या बात कर रहे हैं? गवर्नमेंट का डेटा झूठ हो सकता है क्या?
नहीं।
तो फिर उसमें कैसा हो सकता है?
ये एक हमारे मित्र हैं, राजनीति के विद्यार्थी, इन्होंने एक सवाल भेजा है आपके लिए। ये होता है ना कि यारी दोस्ती में जो पब्लिक ने भेजे उससे अलग भी। All India Muslim Personal Law Board के मेंबर मौलाना खलीलुर रहमान सज्जाद नोमानी ने अपील की, मुस्लिम वोट में बंटवारा न करें, जहां जीतने की संभावना है वहीं से लड़ें।
हम्म
फिर ये भी कहा गया डेटा कि आप कह रहे हैं अखिलेश यादव माई का इस्तेमाल करते हैं, फिर वाई याद रखते हैं, लेकिन सपा सरकार में इकतालीस में पाँच मंत्री मुस्लिम समुदाय से, विधानसभा में पच्चीस विधायक, सत्रह समाजवादी पार्टी के, तो आप क्यों कर रहे हैं फिर उनकी मुखालफत?
हम्म हम्म हम्म। मुजफ्फरनगर कांड में जब हुआ कितने मुसलमान मिले थे Uttar Pradesh में? 69। क्या कर लिए आपने? पचास हजार बेघर हो गए लोग। भूल जाए मुजफ्फरनगर कांड को। अभी तक आज की तारीख में तक मलियाना का इंसाफ नहीं हुआ। कांग्रेस सरकार थी। मैं मौलाना पे कुछ तबसरा नहीं कर रहा हूं, हमारी पॉलिसी, हम मौलाना के इज्जत करते हैं।
सब मौलानाओं की।
मौलाना सज्जाद नुमानी साहब ने आपका स्पेसिफिक सवाल किया, मैं उनकी बड़ी इज्जत करता हूं।
जी जी।
हमारी पार्टी में मशवरे के बाद हमने फैसला लिया, इस गठबंधन में हम जाएंगे, इतने सीट हम लड़ेंगे। मैं मौलाना की आज भी इज्जत करता रहूँगा, कल भी करता रहूँगा।
लोग ये कहते हैं कि Asaduddin Owaisi ये इज्जत वाली ढाल इसलिए इस्तेमाल करते हैं।
ना ना ना, मैं दिल से इज्जत करता हूँ।
सवाल तो सुन लीजिए, मैं इनकी बात नहीं कर रहा हूँ,
नहीं नहीं नहीं, मैं मैं मौलाना की दिल से।
मैं इन मौलाना की बात नहीं कर रहा हूँ सांसद जी।
अच्छा हम्म
उन्होंने कहा कि साहब इतने ग्रुप हैं, कोई देवबंदी है, कोई बरेलवी है, कोई कुछ है, कि वो इसके चक्कर में पड़ेंगे तो उनकी पॉलिटिक्स वीक हो जाएगी।
ना ना ना, हम हमारी नज़र में हमारी नज़र में प्रयागराज में जो धर्म संसद हो रहा है, वहाँ पर किसी एक महाशय ने कहा कि दारुल उलूम देवबंद को बंद करना चाहिए और बरेली मदरसे को बंद करना चाहिए।
हम्म।
हम तो ये कह रहे हैं कि अनाप शनाप तो उन्होंने बक दिया, मगर वो तो सबको एक देख रहे हैं ना।
देवबंद को भी बोल रहे हैं बंद करो, बरेलवियों को भी बंद करो बोल रहे
मैं वो बरेलवी वाले तौकीर रजा से मिला, वो तो बड़ा खिलाफ है देवबंद के।
नहीं ठीक है, हम हम अपना हम अपनी पार्टी का स्टैंड बोल रहे हैं, हम अपनी पार्टी का स्टैंड बोल रहे हैं।
जी।
हम आपको बता रहे हैं कि हम इन चीज़ों में ना हम इनको प्रमोट करते, नहीं नहीं प्रमोट नहीं करते, डिफरेंस है ज़रूर, मगर एक लार्जर क्वेश्चन क्या है, उस लार्जर गोल क्या है, लार्जर ऑब्जेक्टिव क्या है, उसके ऊपर तवज्जो लेने की ज़रूरत है।
ना पढ़ते हैं। हम्म। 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 चलिए, लंबी बातचीत यहाँ पर खत्म होती है। इस पूरी बातचीत के बारे में, जमघट के इस लंबे इंटरव्यू के बारे में आपकी क्या राय है, कमेंट बॉक्स में जरूर बताइए। संवाद का सिलसिला दो तरफा है और चलते रहना चाहिए। जमघट का ये सिलसिला भी चलता रहेगा। Asaduddin Owaisi जी, आपने इतना समय दिया, इसके लिए धन्यवाद और चुनाव के लिए शुभकामनाएं।
बहुत शुक्रिया सर, आपको मज़ा आ गया, थैंक यू, इंशाअल्लाह, आमीन।
Thank you.